Yes people, done with your break. आप लोगों का ब्रेक हो गया, ब्रेक के बाद वापस से आपका स्वागत है। तो चलिए ब्रेक से पहले हम लोगों ने कुछ बेसिक चीजें बदी पढ़ी। अब हम ब्रेक के बाद आज बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा पार्ट चालू करने वाले हैं। तो चलिए आज हम पढ़ने वाले हैं आपके एग्जाम के लिए टैक्स रेट्स कौन सी एप्लीकेबल है, tax rate for assessment year 25-26 या जिसको हम बोल सकते हैं प्रीवियस ईयर 24-25। तो आपके एग्जाम के लिए टैक्स रेट क्या है करके, ठीक है। चलिए अब एक चीज समझना, किसी ने बोला कि बैकअप कब तक अपलोड होता है, 2 पीएम तक हो जाएगा। हमने एक स्टैंडर्ड टाइम रखा है, 2 बजे तक आपको बैकअप अपलोड हो जाएगा। तो कोई मिस हो जाता है आप बैकअप से कवर कर सकते हैं। चलिए अब एक बात समझना, टैक्स रेट। तो आपके एग्जाम के लिए टैक्स रेट क्या है उसमें गाइस मैं आपको बताऊं, दो तरह की टैक्स रेट होती है। एक तो होती है आपकी जनरल टैक्स रेट, एक तो आप कुछ लिखना नहीं है, आपका ध्यान सिर्फ इधर होना चाहिए बस। एक तो होती है आपकी जनरल टैक्स रेट करके, ठीक है, general tax rate, general tax rate या जिसको आप लोग बोल सकते हैं that is the slab rate वगैरह, that is general tax rate. जैसे आपने देखा होगा इंडिविजुअल के लिए, इंडिविजुअल के लिए जो टैक्स रेट है वो स्लैब रेट है, अप टू 2,50,000 तक कोई टैक्स नहीं लगेगा, 2,50,000 से 5 लाख तक 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20% एंड ऑल, तो वो जनरल टैक्स रेट है। और गाइस एक होती है तुम्हारी स्पेशल टैक्स रेट। कौन सी होती है? स्पेशल टैक्स रेट। एक होती है जनरल टैक्स रेट और एक होती है स्पेशल टैक्स रेट। अब आप मुझे बोलोगे सर ये जनरल टैक्स रेट कहां दे रखी है एंड स्पेशल टैक्स रेट कहां दे रखी है? तो मैं बताऊं, जो आपकी जनरल टैक्स रेट होती है ना, ये जनरल टैक्स रेट हमेशा आपके जो दे रखी है, ये दे रखी है फाइनेंस एक्ट 2024 में। तो जनरल टैक्स रेट जो स्लैब रेट है वो आपके दे रखी होती है फाइनेंस एक्ट 2024 में। लेकिन जो स्पेशल टैक्स रेट होती है वो स्पेशल टैक्स रेट आपके दे रखी होती है in the special section of income tax act 1961 में। तो अगर आपसे कोई पूछे कि सर ये जनरल टैक्स रेट कहां दे रखी है, फाइनेंस एक्ट में दे रखी होगी। एंड गाइस जो स्पेशल टैक्स रेट होती है वो दे रखी है इनकम टैक्स एक्ट 1961 में। तो स्पेशल टैक्स रेट है वो आपके इनकम टैक्स एक्ट 1961 में दे रखी है। चलो सर स्पेशल टैक्स रेट मतलब क्या? स्पेशल टैक्स रेट मींस आपने सुना होगा, कुछ एग्जांपल्स लेते हैं स्पेशल टैक्स रेट के। तो जैसे आपको पता है कि अगर आपको स्पेशल टैक्स रेट की अगर बात करूं तो अगर आपको कोई लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है, कौन सा capital gain? Long term capital gain under section 112 वाला, 112 मींस जो normal long term capital gain होता है, तो normal long term capital gain पे सर कौन सी टैक्स रेट है? तो sir normal long term capital gain होता है, हमको तो यह बताया गया है इंटरमीडिएट से कि normal long term capital gain जो सेक्शन 112 में होता है उस पे टैक्स रेट है वो 20% है। Normal normal long term capital gain है वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे रेट 20% है। लेकिन गाइस इस साल से अमेंडमेंट हुआ है। अमेंडमेंट ये हुआ कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है उस पे टैक्स रेट 20% है, लेकिन ये 20% का टैक्स रेट लगेगा अप टू आपने जो असेट ट्रांसफर की है, that is transfer up to 22 जुलाई 2024 तक। अगर आपने 22 जुलाई 2024 तक कोई असेट को ट्रांसफर कर दिया तो आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है that is going to be taxable at the rate 20% जो आपने पहले से पढ़ा हुआ है। लेकिन उसके बाद किया तो, अगर उसके बाद किया तो आपका एक अमेंडमेंट आ गया है, और अमेंडमेंट ये बोलता है कि अगर आप उसके बाद करते हो तो अभी आपकी टैक्स रेट 12.5% हो गई है। अगर आपका ट्रांसफर होता है असेट का विथ इफेक्ट फ्रॉम 23 जुलाई 2024, तो 23 जुलाई 2024 के बाद आपकी टैक्स रेट है वो 12.5% हो गई है। पहले जो है वो 20% थी और अब आपकी 12.5% हो गई है। अब आपका डाउट ये रहेगा कि सर पूरे साल के कैपिटल गेन पे ना बाबा ना। देखो, अगर आपकी असेट ट्रांसफर होती है वो 22 जुलाई 2024 तक होती है तो तो आपका 20% का टैक्स रेट। एंड गाइस आपका अगर यहां 23 जुलाई 2024 या उसके बाद होता है तो आपकी टैक्स रेट 12.5% होगी, लेकिन इंडेक्सेशन का बेनिफिट नहीं मिलेगा। वो मैं आपको कैपिटल गेन में बता दूंगा, वो मैं आपको कैपिटल गेन में बता दूंगा। अब आप मुझे बोलोगे कि सर ये डेट 23 जुलाई क्यों ली? आपको 23 जुलाई है वो याद रखना है, क्योंकि इस बार बहुत सारे ऐसे अमेंडमेंट है जो 23 जुलाई से एप्लीकेबल हुए हैं। तो 23 जुलाई इसलिए लिया गया, 23 जुलाई 2024 को निर्मला सीतारमण जी ने बजट प्रेजेंट किया। तो देखो यहां पे जब मैं आपको बजट की बात कर रहा था तो जो तुम्हारा सेकंड वाला बजट है वो 23 जुलाई 2024 को प्रेजेंट किया, तो 23 जुलाई 2024 से काफी सारे अमेंडमेंट्स हुए हैं रेट्स में, तो आपको ये याद रखनी पड़ेगी डेट। तो 23 जुलाई 2024 या उसके बाद में अगर आपने कोई भी long term capital asset transfer किया जिस पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ, तो उस पर्टिकुलर केस में आपका 12.5% टैक्स रेट रहेगा। पहले अगर आपने ट्रांसफर कर दिया था तो आपका 20% रहेगा। अब एक और चीज समझना, आपको पता है एक और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है जिसको हम शेयर मार्केट से लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बोलते हैं।
एक लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है अंडर सेक्शन 112A वाला, under section 112A long term capital gain under section 112A वाला होता है। और ये long term capital gain under section 112A क्या बोलता है कि अगर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है किस पे, या तो इक्विटी शेयर्स पे, आपका इक्विटी शेयर्स पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है, या फिर इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड की जो यूनिट्स होती है, इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड की यूनिट्स, या फिर तुम्हारे कुछ बिजनेस ट्रस्ट की यूनिट, बिजनेस ट्रस्ट कल मैंने बताया था ना वो रीट वगैरह, बिजनेस ट्रस्ट की यूनिट्स, आपको पता है उस पे अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता था तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे क्या टैक्स रेट थी बताओ मुझे। अगर एलटीसीजी 112A की मैं बात करूं तो एलटीसीजी 112A जो है that is long term capital gain, या तो इक्विटी शेयर्स पे जो कि लिस्टेड है क्योंकि उस पे एसटीटी पे होना चाहिए ऐसा कंडीशन था, या इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड्स पे, या फिर बिजनेस ट्रस्ट की यूनिट पे। पहले यहां पे क्या था पता है, पहले यहां पे यह लिखा हुआ था कि अगर आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ अंडर सेक्शन 112A तो आपको टैक्स रेट क्या लगती थी, that is the tax rate was ten percent, 10% in excess of rupees 1 lakh. Means 1 lakh के ऊपर वाला जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है वो आपका 10% की रेट से टैक्सेबल होगा, यही था। तो पहले क्या था, पहले क्या था कि 10% in excess of the 1 lakh, 1 lakh से ऊपर वाला जो है उस पे आपको 10% की रेट से टैक्स लगेगा। लेकिन गाइज इसमें भी अमेंडमेंट हुआ, और ये वाला अमेंडमेंट जो हुआ, ये वाला जो अमेंडमेंट हुआ, उस अमेंडमेंट में बहुत सारे लोग जो शेयर मार्केट में डील करते हैं, आप भी जैसे आईपीओ वाईपीओ लगाते हो या आप शेयर्स वगैरह खरीदते बेचते हो, तो लोगों को बड़ा दुख हुआ, बोला यार यहाँ पे क्या अमेंडमेंट किया। और अमेंडमेंट ये किया गया कि इन्होंने क्या किया कि चलो आपका 10% टैक्स है, तो अगर आप ये वाली असेट जो है, अगर आप ये ट्रांसफर कर देते हो, ये वाली असेट अगर आप ट्रांसफर कर दिया अप टू 22 जुलाई 2024 एंड ट्रांसफर किया ऑन और आफ्टर 23 जुलाई 2024, तो अगर आपने अप टू 22 जुलाई 2024 तक ट्रांसफर कर दिया तो, तो आपका 10% की रेट से टैक्स लगेगा। लेकिन गाइस अगर 23 जुलाई 2024 ऑनवर्ड्स अगर आपने ट्रांसफर किया तो 12.5% की रेट से टैक्स लगेगा। तो देखो जो normal long term capital gain था ना, उसमें पहले 20% की रेट से टैक्स था, अब उन्होंने 12.5% कर दिया इस डेट से कि इस डेट के बाद ट्रांसफर करते हो तो 12.5, ये फायदा है अपने लिए।
लेकिन इसमें अपने को नुकसान करा दिया कि जो शेयर मार्केट में equity share, equity oriented mutual fund, business trust की यूनिट, उसको बेचने से जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है, पहले उस पर टैक्स सिर्फ टेन परसेंट से लगता था, लेकिन इस डेट के बाद में अगर आप ट्रांसफर करते हो तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट से लगेगा। अब लेकिन सर एक बात बताइए, यहां पे तो आपको पता है, यहां पे तो आपको पता है कि हमको एक वन लाख का बेनिफिट और मिलता था कि वन लाख तक टैक्स नहीं लगेगा। तो इन्होंने क्या किया, ये वन लाख का जो बेनिफिट था उस वन लाख के बेनिफिट को उन्होंने बढ़ा के वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड कर दिया, जिससे कि शेयर मार्केट में ज्यादा दिक्कतें ना आए। तो इन्होंने क्या किया कि ये जो टैक्स लगेगा ना वो इन एक्सेस ऑफ रुपीज जो पहले वन लाख हुआ करता था, इस वन लाख को इन्होंने हटा के और one lakh twenty five thousand rupees कर दिया। मींस one lakh twenty five thousand से ऊपर वाला जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा that is going to be taxable at the rate ten percent और twelve point five percent. You got my point और नॉट? यस। सो इसको आपका लिमिट इंक्रीज करके वन ट्वेंटी फाइव कर दिया। अब मेरा डाउट आप लोगों से यह है कि सर एक बात बताओ, ये जो एनहांस लिमिट हुआ है वन लाख से वन ट्वेंटी फाइव, ये पहले वाले कैपिटल गेन पे भी लगेगा वन ट्वेंटी फाइव या सिर्फ बाद वाले कैपिटल गेन पे ही लगेगा? मैं जो बोलने जा रहा हूं समझो, मैं, मैं, मैं जो बोल रहा हूं आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? मैं जो बोलने जा रहा हूं वो आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? कि ये जो वन ट्वेंटी फाइव का लिमिट जो बढ़ा, ये वन ट्वेंटी फाइव का लिमिट जो है, क्या ये पहले वाले कैपिटल गेन पे भी लगे? देखो एक चीज तो है, पूरे साल का लिमिट है ये, तो ये पहले वाले पे भी लगेगा या सिर्फ बाद वाले? पहले वाले पे एक लाख का ही लगेगा। जैसे मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं, ठीक है, एक एग्जांपल लेता हूं, सिंपल सा एग्जांपल। मान लो एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर बीवी, मेरे को एक एलटीसीजी हुआ अंडर सेक्शन वन वन टू ए वाला, और वो हुआ था नाइनटीन जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर को, इस डेट को नाइनटीन जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर को हुआ, और वो जो एलटीसीजी है ना वो फाइव लाख का हुआ, बस उसके बाद और कुछ भी मेरे को कैपिटल गेन इस साल में नहीं हुआ। मेरा क्वेश्चन आप लोगों से यह है, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, समझने की कोशिश करना। एक बंदा है जिसका नाम है बीबी, मुझे एलटीसीजी वन वन टू ए हुआ, इस डेट को मैंने ट्रांसफर किया था नाइनटीन जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर बिफोर बजट, तो पुराना रेट लगना चाहिए। मुझे एक बात बताओ, इसमें मेरे को लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे रेट क्या लगेगा? लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे रेट क्या लगेगा? टेन परसेंट का लगेगा या ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का लगेगा? एंड लिमिट क्या लगेगी? और मेरे को इस साल और कोई कैपिटल गेन नहीं है, लिमिट एक लाख की लगेगी या फिर वन पॉइंट टू फाइव लाख की लगेगी?
हाँ, रेट क्या लगेगा एंड लिमिट क्या लगेगी? लिमिट है वो रेट टेन परसेंट लगेगा, लिमिट एक लाख लगेगी या वन पॉइंट टू फाइव लाख? बताइए मुझे, मेरा जो डाउट है वो ये है। राइट आंसर इज, चलिए एक पॉइंट में तो किसी को डाउट नहीं है और वो पॉइंट ये है कि रेट हमको टेन परसेंट लगेगी। सीधा आपने बताया रेट इज टेन परसेंट, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं है। My rate will be the ten percent, ten percent की रेट लगेगी, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट की नहीं लगेगी। दूसरा क्वेश्चन ये है, लिमिट वन लाख की या वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की, ये डाउट आपको आया होगा ना कि लिमिट वन लाख की या वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की, क्योंकि चेंजेस हुआ है वो ट्वेंटी थर्ड जुलाई से हुआ है, हमारा कैपिटल गेन पहले हो गया था, तो लिमिट इस पे वन लाख की लगेगी या one lakh twenty five thousand. Right answer is, यहां पे जो लिमिट है वो आपको वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की मिलेगी। रेट टेन परसेंट लगेगा, लिमिट पूरे साल के लिए चेंज की है, लिमिट पूरे साल के लिए चेंज की है one lakh twenty five thousand, but rate amendment is applicable from the twenty third July two thousand twenty four. तो लिमिट आपको एक लाख पच्चीस हजार मिलेगी। एंड गाइज रेट जो है वो पहले कैपिटल गेन हुआ ट्वेंटी सेकेंड जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तक, उस पर टेन परसेंट और उसके बाद में हुआ उस पर ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट है, वो आपका लग जाएगा। You got my point और नॉट? यस सर, ऐसा कहां दे रखा है? तो भैया आपको बेयर एक्ट की मैंने बुक दी है इस बार। देखो आपके पास ये ये बुक आएगी अभी जो रेगुलर बैच वाले हैं, this is the compact three point zero करके है, ये मेरे पास आ गई, आपके पास भी दो चार दिन में पहुंच जाएगी करके, ठीक है। उसके बाद दिस इज द कंपाइलर, ये कंपाइलर रहेगा और उसके साथ में एक आपकी ये बेयर एक्ट वाली जो प्रोविजन है वो बुक रहेगी, जिसमें बेयर एक्ट का मतलब रॉ फॉर्म में लॉ दे रखा है। बट ऐसे क्यों, ऐसे क्यों? चलो ना इंटरप्रेट करेंगे, आपने तो रेगुलर बैच लिया है, तो रेगुलर बैच लिया है तो इंटरप्रेट तो करना पड़ेगा कि देखो लॉ में क्या लिखा हुआ है। तो चलिए अपन एक काम करते हैं, लॉ में चलते हैं और कैपिटल गेन में ये सेक्शन डाली गई है, मतलब अमेंडमेंट की गई है ये सेक्शन। और चलिए कैपिटल गेन में इन्होंने कैसे अमेंडमेंट किया है मैं आपको बता दूं। इधर देखिए सब लोग, अभी आपको मैं सेटिस्फाइड करता हूं कि why one lakh twenty five thousand for whole year. देखो दिस इज द अमेंडमेंट। देखिए इन्होंने अमेंडमेंट कैसे किया कि देखिए, सबसे पहले तो इन्होंने दे रखा है कि ऐसी इनकम जो कि आपके लॉन्ग टर्म कैपिटल असेट से होती है, इक्विटी शेयर्स पे या इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड या units of business trust, tax कैसे लगेगा? तो इसकी सब सेक्शन 2 बोलती है 112 ए की। सब सेक्शन 2 क्या बोलती है, देखिए क्या दे रखा है। The tax payable by assessee on the total income referred to in subsection 1, means जो long term capital gain subsection 1 में बोला हुआ है उसके लिए टैक्स कैसे लगेगा। तो देखिए, the amount of income tax calculated on such long term capital gain exceeding one lakh twenty-five thousand rupees, means जो आपका कैपिटल गेन अमाउंट कैलकुलेट होगा उसमें 1,25,000 के ऊपर वाले कैपिटल गेन पे, 1,25,000 के ऊपर वाले कैपिटल गेन पे कैसे टैक्स लगेगा? On long term capital gain at the rate of 10% for any transfer which take place before 23rd July 2024. Means 23rd July 2024 से पहले ट्रांसफर हुआ तो 10% and on long term capital gain at the rate of 12.5% for any transfer which take place on or after 23rd of July 2024, means 23rd July 2024 या उसके बाद में ट्रांसफर हुआ तो उस पे 12.5%। लेकिन देखो यहां पे जो इस वाले क्लॉज में चेंज हुआ है, सेक्शन 112A का सबसेक्शन 2 का क्लॉज नंबर 1, उसमें लिखा क्या है, इन्होंने वर्ड क्या लिखा है, the amount of income tax calculated on such long term capital gain exceeding 1,25,000। तो यहां पे इन्होंने 1,25,000 यहीं पे चेंज कर दिया जहां पहले यहां 1 लाख हुआ करता था। तो इसको इन्होंने 1,25,000 कर दिया और ये दोनों पे एप्लीकेबल होगा। इसको इन्होंने प्रोवाइजो के फॉर्म में और क्लियरिफाई और किया है। नहीं तो लोग ऐसा भी तो कर सकते हैं कि पहले वाले पे 1 लाख, दूसरे वाले पे 125, दो पच्चीस का exemption. Is it like that? Answer is no. तो देखिए क्या दे रखा है, प्रोवाइजो, एक प्रोवाइजो और दिया इन्होंने, provided that the limit of 1,25,000 rupees shall apply on the aggregate of the long term capital gain under sub clause number A and sub clause number B. तो जो ये सब क्लॉज नंबर ए है, जो पहले वाला कैपिटल गेन एंड ये दूसरा वाला कैपिटल गेन, इन दोनों का मिला के जो लिमिट है वो 1,25,000 लगेगा। मींस 1,25,000 के ऊपर वाला जो कैपिटल गेन रहेगा ओनली उस पे आपको 12.5% या 10% की रेट से टैक्स लगेगा। तो देखिए दिस इज कॉल्ड लॉ, ये आपका लॉ है। लॉ ऐसा बोलता है कि लिमिट है वो पहली चीज 1,25,000 हो गई है, ये पूरे साल के लिए लिमिट है। और 1,25,000 के ऊपर वाला जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है, अगर वो बजट से पहले है तो 10%, बजट के बाद वाला है तो 12.5%, और इन दोनों का मिला के कंबाइंड लिमिट है वो 1,25,000 का लगेगा। 1,25,000 के ऊपर वाले पे आपको जो है वो 12.5% या 10% है, उस रेट से टैक्स लगेगा।
Sir if after twenty third July two thousand twenty four भी है तो बाइफर्केशन कैसे होगा? अरे क्यों नहीं होगा, बड़ा सिंपल है ना। आप अपने कॉन्ट्रैक्ट नोट में देखोगे कौन सी डेट को ट्रांसफर हुआ है, तो जो पहले ट्रांसफर हुआ है वो पहले ले लो, बाद में ट्रांसफर हुआ है उस पर बाद में ले लो करके, ठीक है। तो कैसे उसमें आप समझा नहीं। Sir, it is applicable from assessment year 25-26 only, right? If we yet to file, no, no, assessment year 25-26. Anisha, it is like applicable from the 23rd July 2024. So obviously it is applicable for next assessment year. चलिए, अच्छा आपका डाउट ये है कि सर मान लो, अच्छा आपका डाउट मैं समझा, डाउट मैं समझा करके, ठीक है, कि सर हमने एक 15 अप्रैल 2023 को कुछ शेयर ट्रांसफर किए थे, उस पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो था वो 50,000 था, ठीक है। उसके बाद हमने 19 जुलाई 2023 को और किए, उस पे भी 50,000 था लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। उसके बाद हमने 17 अगस्त टू, सॉरी, 2024, हाँ, 23 से बाहर आना पड़ेगा, लास्ट ईयर था ना, 24, 24, 24, उसमें सर 70,000 था। एंड उसके बाद 19 दिसंबर 2024 को किया, उसमें भी आपका 75,000 का कैपिटल गेन था। अब डाउट ये है कि सर एक बात बताओ, 125 का लिमिट किसके सामने यूज करें? बिकॉज हमारा जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना हुआ, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना हुआ, तो 50,000 plus 50,000 plus 70,000 plus 75,000, it's comes to 2,45,000। हाँ भाई, 2,45,000। तो 2,45,000 का कैपिटल गेन हुआ शेयर मार्केट पे। तो सर हम जो लिमिट है 125 की वो किसके सामने यूज करें? अगर हम इसके सामने यूज करें, क्योंकि यहां पहले जो इससे पहले मैं यहां पे एक थिन लाइन ड्रॉ कर रहा हूं, ये वाली डेट कि चलो सर इससे पहले जो ट्रांसफर हुआ इस पे टैक्स रेट जो है वो 10% थी और इसके बाद वाले पे टैक्स रेट 12.5% है। तो भाई साहब आप मुझे एक बात बताओ, हम किसके सामने इसको यूटिलाइज करें? तो देखो अभी तक इसको लेके कोई क्लैरिटी नहीं है कि आपको फीफो मेथड फॉलो करना है या लीफो मेथड फॉलो करना है, तो मेरे पास चॉइस है। जब भैया क्लैरिटी नहीं है तो मेरे पास चॉइस है ना। तो मेरे पास अगर मान लो, देखो अगर उन्होंने बोला कि फीफो मेथड फॉलो करना है, तो फीफो मेथड फॉलो करना होता तो, तो मेरे को ऑब्वियसली पहले 50,000 इसके सामने एडजस्ट करो, फिर 50,000 इसके सामने एडजस्ट करो, फिर जो है वो रिमेनिंग वाला 25,000 इसके सामने एडजस्ट करो। बट ऐसा अभी तक कहीं पे कुछ बोला नहीं है।
ऐसा कुछ बोला नहीं है, तो इस पर्टिकुलर केस में आप अपनी मर्जी है उसके सामने यूज कर लो, सीधी सी बात है। अभी तक कोई क्लैरिटी नहीं है, there may be possibility return file करते टाइम अगले साल कुछ ऐसा क्लैरिटी दे दे, बट अभी तक कोई क्लैरिटी नहीं है। तो क्लैरिटी नहीं है तो उस पर्टिकुलर केस में ऐसा हो सकता है कि आप क्या करोगे कि 75,000 आप यहां से यूज कर लो भाई, 75,000 आपने यहां से यूज कर लिया तो 1,25,000 माइनस 75,000 आपके पास में 125 माइनस 75 तो आपके पास 50 बचा। 50 आप यहां से यूज कर लो, तो 50 आप यहां से यूज कर लिया तो आपका 1,25,000 पे टैक्स नहीं लगा और उसके रिमेनिंग वाले पे टैक्स लगेगा। तो एक बात समझिए, ये जो 50,000 है now it will be taxable at the rate 10%, ये जो 50,000 है it is going to be taxable at the rate 10% and guys this, uh, 25,000 जो बचेगा यहाँ पे, this 25,000 is going to be taxable at the rate 12.5%। आप ऐसा कर सकते हैं, कोई भी कहीं पे भी अभी तक इसको लेके कोई ऐसी क्लैरिटी या ऐसा कहीं बोला नहीं है कि आपको यहाँ पे लीफो या फीफो मेथड वगैरह फॉलो करना है। तो 25,000 मल्टीप्लाई बाय 12.5% इट्स 3125, तो आपका जो टैक्स आएगा पांच हजार, पांच हजार, दस हजार, दस हजार प्लस तेरह हजार एक सौ पच्चीस रुपया है, इतना आपका टैक्स आ जाएगा। ठीक है, so this is the 112 वे। तो देखिए हम पढ़ रहे हैं कुछ स्पेशल रेट। स्पेशल रेट्स में क्या-क्या पढ़ रहे हैं। सबसे पहला आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन नॉर्मल वाला, बजट से पहले ट्रांसफर कर दिया तो 20%, उसके बाद ट्रांसफर किया तो 12.5%। एलटीसीजी 112 है शेयर मार्केट वाला, और equity share, equity oriented mutual fund, business trust की यूनिट जिसपे एसटीटी पे होना चाहिए। पहले रेट 10% थी बजट से पहले, बजट के बाद 12.5% हो गई करके, ठीक है। और लिमिट आपकी बढ़ा के 1,25,000 कर दी and this limit is applicable for whole year, ये पूरे ईयर के लिए लिमिट लग जाएगी। 25 की जगह 20,000, अच्छा अच्छा, ओ sorry sorry sorry, this should be 20,000, या 20,000 मल्टीप्लाई बाय 12.5%, 2500 टैक्स है वो 12,500 आएगा। चलिए चलिए चलिए, हाँ हाँ, तो गलती मैंने जानबूझ के करता हूँ बहुत बार गलती, मेरे को लगा तुम बता दोगे मुझे, ठीक है, बट तुम नहीं बताओगे तो फिर कैसे होगा। गलती जानबूझ के मैं बहुत बार करता हूँ, ठीक है, जानबूझ के गलती करता हूँ, या ये सोचता हूँ तुम बता दोगे, बट तुम बताते ही नहीं हो। चलिए कोई बात नहीं। Okay, this is applicable for assessment है 25-26। राधिका यस, यस यस मंत्री हर्ष, यस। रिया बोल रही है जनरल प्रिंसिपल फीफो है, बट कहीं ऐसा लिखा नहीं है कि कौन सा फीफो, क्योंकि उन्होंने लिखा दे रखा है पूरे साल का कैपिटल गेन है उसमें। चलिए, मैं सच्ची मैं जानबूझ के कभी-कभी गलतियां करूंगा, कैलकुलेशन एरर, और फिर तुम, मुझे पता होना चाहिए ना तुम लोगों का ध्यान है कि नहीं ध्यान, ठीक है, कि तुम्हारा ध्यान किस पे है फिर। अरे रुक जाओ एक बार, ये दो अलग-अलग डीमैट से हुआ तो क्या होगा, मेरे पास चार डीमैट है तो क्या होगा, सब आएगा, तुम रुक जाओ, मेरी बात सुनो भाई। अभी चालू कर रहे हैं, अभी टैक्स रेट पढ़ रहे हैं, कैपिटल गेन नहीं पड़ा है, और टैक्स रेट में मुझे जरूरत पड़ेगी इन रेट्स की, इसलिए मैं यहाँ पे बता रहा हूं। चलिए उसके बाद आपको पता है एक सेक्शन हुआ करती है जिसका नाम है section number short term capital gain under section triple one A. और ये ट्रिपल वन ए वाला शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन किस पे होता है? तो ट्रिपल वन ए वाला शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होता है या तो इक्विटी शेयर्स पे, या इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड पे, या फिर बिजनेस ट्रस्ट की यूनिट्स पे। और अगर short term capital gain triple one A वाला है इक्विटी शेयर्स पे, इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड पे, बिजनेस ट्रस्ट की यूनिट पे, तो गाइज इसमें भी चेंज आया। भाई साहब हम आईपीओ लगाते थे, आईपीओ में पैसा वैसा फटाफट कमा लेते थे, तो पहले टैक्स कितना लगता था? तो आपने अगर ट्रांसफर किया अप टू ट्वेंटी सेकेंड जुलाई 2024 तक, तो पहले टैक्स लगता था सिर्फ पंद्रह परसेंट, फिफ्टीन परसेंट। लेकिन इसके बाद बजट के बाद मींस ऑन और आफ्टर, ऑन और आफ्टर ट्वेंटी थर्ड जुलाई 2024, तो आपको जो टैक्स लगेगा वो ट्वेंटी परसेंट लगेगा। तो यहां पे भी बड़ा दुख हुआ, ठीक है, यहां पे भी लोगों को बड़ा दुख हुआ। Earlier it was fifteen percent, now it is a twenty percent. तो देखिए स्पेशल टैक्स रेट की हम बात कर रहे हैं, कुछ स्पेशल टैक्स रेट मैंने आपको बताई। तो स्पेशल टैक्स रेट क्या है? तो स्पेशल टैक्स रेट ऐसी होती है जो हमारे इनकम टैक्स एक्ट 1961 में दे रखी होती है। एग्जाम्पल के लिए लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ तो पहले उस पर ट्वेंटी परसेंट टैक्स था, बजट के बाद उस पर ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। ये एक फायदा है। ये फायदा किसके लिए है नहीं है वो अपन एक बार कैपिटल गेन डिस्कस करेंगे, इंडेक्सेशन डिस्कस करेंगे, तब बातें करेंगे। बट आप समझिए ये ट्वेंटी परसेंट से रिड्यूस करके ट्वेल्व पॉइंट फाइव कर दी गई है। जो शेयर मार्केट वाला लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है उसमें टेन परसेंट की जगह ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट कर दी गई है बजट की डेट से बाद, उस डेट या उसके बाद। एंड लिमिट जो वन लाख की थी वो वन ट्वेंटी फाइव की कर दी गई है। उसके बाद में जो short term capital gain share market से होता है वो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन जो है, वो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है, उस पर पहले 15% की रेट थी, अब उस पर 20% की रेट हो गई है 23 जुलाई 2024, या उसके बाद में अगर आप ट्रांसफर करोगे तो उस पर्टिकुलर केस में 20%। अब एक बात समझना, ये तो कुछ स्पेशल टैक्स रेट हो गई, लेकिन आपने ये भी सुना होगा जैसे विनिंग की इनकम होती है उस पर 30% टैक्स लगता है। तो जो विनिंग की इनकम होती है, विनिंग्स की इनकम होती है, उस पर आपका 30% टैक्स लगता है, ये एक स्पेशल टैक्स रेट है। ऐसे ही आपने सुना होगा कि एक सेक्शन 115 बी डबल ए है, आपने ऑफिस में देखा होगा कि कंपनीज अगर चाहे तो 22% टैक्स पे कर सकती है, या फिर कंपनीज है एक 115 बी ए बी भी होती है जिसमें कंपनी चाहे तो 15% टैक्स पे कर सकती है कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस के साथ। इंडिविजुअल के टैक्स केस में भी आपको पता है कि स्पेशल टैक्स रेट है 115 बी ए सी करके आया है, उसमें अमेंडमेंट हुआ है। और बीएससी है उसमें वो एक नया स्लैब रेट इन्होंने डाल दिया है कि लाइक 3 लाख तक कोई टैक्स नहीं लगेगा, 3 लाख टू सीधा 7 लाख तक 5%, 7 लाख टू 10 लाख है वो 10%, 10 लाख टू 12 लाख है उस पर 15%, 12 लाख से 15 लाख है वो वाला स्लैब रेट। तो दिस इज द 115 BAC। तो ये सब जो मैं डिस्कस कर रहा हूं ना आपके साथ में, ये सब स्पेशल टैक्स रेट है। और स्पेशल टैक्स रेट कहां दे रखी है? इनकम टैक्स एक्ट 1961 में दे रखी है। लेकिन गाइस आज अपन स्पेशल टैक्स रेट से पहले आज हम जनरल टैक्स रेट पढ़ेंगे। तो स्पेशल टैक्स रेट को थोड़ी देर के लिए गोली मारो, अब अपन बात करते हैं जनरल टैक्स रेट की कि आपके एग्जाम के लिए जनरल टैक्स रेट क्या-क्या है। अब एक बात समझना, general tax rate, general tax rate है वो आपके लिए क्या है। जो जनरल टैक्स रेट्स के केस में एक चीज ध्यान रखना, जनरल टैक्स रेट्स के केस में क्या होता है कि जनरल टैक्स रेट बोलते किसको है, तो जनरल टैक्स रेट जो है वो फाइनेंस एक्ट में दे रखी होती है, और वो कैसे लगता है जनरल टैक्स रेट इनकम पे कैसे लगता है। तो देखो सबसे पहले पता है आपको 5 हेड ऑफ इनकम होता है आपका। सबसे पहला आपका इनकम फ्रॉम सैलरी, जो आपका डिफिकल्ट वाला टॉपिक था सीए इंटरमीडिएट में, सैलरी बहुत सारी लिमिट्स एंड ऑल। दूसरा इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, तीसरा आपका बिजनेस एंड प्रोफेशन, चौथा income from capital gain, income from other sources. ये जो 5 हेड की इनकम होती है, इस इनकम को हम बोलते हैं gross total income. And guys ये जो ग्रॉस टोटल इनकम होता है ना, इसमें से आपको कुछ डिडक्शन अलाउ होते हैं, डिडक्शन अंडर चैप्टर 6A, और वो डिडक्शन लेस करने के बाद जो बचेगा इसको बोला जाएगा नेट टैक्सेबल इनकम या फिर टोटल इनकम भी बोलते हैं, नेट टैक्सेबल इनकम या टोटल इनकम। तो देखिए आपकी इनकम कैसे निकालते हैं, तो इनकम निकालने के लिए पहले आपके पास में 5 हेड है।
Salary, house property, PGBP, capital gain, other sources, GTI, minus deduction, NTI. ये एनटीआई जो होती है ना, नेट टैक्सेबल इनकम या टोटल इनकम, इस पे टैक्स लगाते हैं, इस पे टैक्स लगाते हैं। पहली चीज ध्यान रखना, ये जो आपकी टोटल इनकम होती है, it has to be rounded off in the nearest rupees of the ten. Nearest rupees of ten में आपको राउंडेड ऑफ करना पड़ेगा। अब आप बोलोगे राउंडेड ऑफ कैसे करेंगे? तो जैसे मेरी इनकम five lakh sixty thousand five hundred and twelve है, तो मुझे मेरी इनकम कितनी लेनी पड़ेगी पता है टैक्स निकालने के लिए? Five lakh sixty thousand five hundred and ten, means nearest rupees of the ten, one two three four है तो आप लोअर टेन में आ जाइए, एंड अगर five six seven eight nine है तो आप अपर टेन में चले जाइए। तो nearest rupees of the ten में आपको राउंडेड ऑफ करना है। अगर मान लो मेरा इनकम five lakh sixty thousand five hundred and fifteen है तो आपको क्या करना पड़ेगा, five lakh sixty thousand five hundred and twenty लेना है। Nearest rupees of the ten, five है तो आप ऊपर वाले टेन में जाइए, वन टू थ्री फोर है तो आप लोअर वाले टेन में आइए। अब एक बात समझना, अगर मान लो five lakh sixty thousand five hundred and nineteen है तो आपको क्या करना पड़ेगा, फाइव सिक्सटी फाइव ट्वेंटी है, ये आपको अपनी इनकम लेनी पड़ेगी। तो आपकी इनकम है वो nearest rupees of the ten में आपको राउंडेड ऑफ करना है करके, ठीक है। तो सेक्शन हुआ करती है टू एटी एट ए करके, और टू एटी एट ए में ऐसा बोला हुआ है कि आपको जो है वो आपको राउंडेड ऑफ करना पड़ेगा। ये सेक्शन हुआ करती है टू एटी एट ए करके, उसमें ऐसा बोल रखा है। चलिए अब एक और चीज समझना, सर आप बोल रहे हो जनरल टैक्स रेट, तो जनरल टैक्स रेट होता क्या है? तो जनरल टैक्स रेट की बात करते हैं। बड़ी जनरल टैक्स रेट में कोई चेंज नहीं किया इन्होंने, there is no change in the general tax rate. General tax rate में ये लोग बोलते हैं कि अगर कोई भी इंडिविजुअल है, एचयूएफ है, एओपी है, बीओआई है या आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन है, पांच लोग, कौन कौन? Individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, इनके केस में जनरल टैक्स रेट क्या है? तो ये लोग बोलते हैं कि अगर इनका इनकम, टोटल इनकम जो है वो अप टू टू लाख फिफ्टी थाउजेंड है तो उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। डैश पे डैश, बोर्ड पे ध्यान दो, चुपचाप बैठे रहो, बोर्ड पे ध्यान दो, देखते जाओ। Total income up to two lakh fifty thousand है, there is no tax at all, there is no tax. Two lakh fifty thousand है, कोई भी टैक्स नहीं आएगा। अब एक बात समझना, आपकी टोटल इनकम है वो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा है एंड अप टू फाइव लाख है, तो उस पे आपको फाइव परसेंट की रेट से टैक्स आएगा।
जो भी आपकी इनकम 5 लाख से ज्यादा है एंड अप टू 10 लाख है तो गाइस आपको 20% की रेट से टैक्स आएगा, एंड 10 लाख से ज्यादा है तो आपको 30% की रेट से टैक्स आएगा। तो देखो मैंने क्या बोला, आपकी जो टोटल इनकम है वो अप टू 2,50,000 है, there is no tax at all. इस 2,50,000 जो होता है ना, इसको हम लोग बहुत बार बेसिक एग्जेम्पशन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? Basic exemption. लेकिन एक और चीज बता दूं, लॉ में बेसिक एग्जेम्पशन को बेसिक एग्जेम्पशन वर्ड नहीं बोला जाता। लॉ में इसके लिए जो एक वर्ड यूज होता है ना, that is MANCT। अब बोलोगे MANCT ये क्या है? MANCT का मतलब होता है maximum amount which is not chargeable to tax. तो देखो लॉ में क्या लिखा होता है, लॉ में जो है वो कहीं पे भी बेसिक एग्जेम्पशन वर्ड यूज नहीं होता। लॉ में इसके लिए वर्ड यूज होता है that is maximum amount which is not chargeable to tax. Maximum amount which is not chargeable to tax. तो मैक्सिमम अमाउंट कितना है जो कि नॉट चार्जेबल टू टैक्स है, जिसको आप लोग बेसिक एग्जेम्पशन भी बोल सकते हैं। तो 2,50,000 इज बेसिक एग्जेम्पशन, और 2,50,000 से 5 लाख 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20%, मोर देन 10 लाख 30%, कोई चेंज नहीं है। ये स्लैब रेट जैसे पहले था वैसे का वैसा है। अप टू 2,50,000 basic exemption, 250 to 5 lakh 5%, 5 lakh to 10 lakh 20%, more than 10 lakh 30%। ये तो बात हो गई individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person की। लेकिन गाइस एक चीज ध्यान रखना, अगर कोई भी पर्सन है वो सीनियर सिटीजन है, अगर कोई पर्सन ऐसा है जो सीनियर सिटीजन है, अब आप बोलोगे सीनियर सिटीजन किसको बोलेंगे? तो सीनियर सिटीजन किसको बोलते हैं पता है? सीनियर सिटीजन मींस अगर कोई रेजिडेंट इंडिविजुअल है, रेजिडेंट इंडिविजुअल है जिसका एज है ना वो 60 इयर्स और मोर हो गया है इन प्रीवियस ईयर। मींस आपका जो प्रीवियस ईयर है वो प्रीवियस ईयर में उसका एज 60 इयर्स या उससे ज्यादा हो गया, उसको बोलेंगे सीनियर सिटीजन। अच्छा सर, उसको सीनियर सिटीजन बोलेंगे, आंसर इज यस। तो अगर सीनियर सिटीजन है तो उसमें एक चीज का चेंज आ जाता है, क्या पता है? सीनियर सिटीजन के केस में आपका जो बेसिक एग्जेम्पशन है ना, वो बेसिक एग्जेम्पशन 2,50,000 की जगह आपका 3 लाख हो जाता है।
और 3 लाख पे कोई भी टैक्स नहीं लगता। एंड गाइस जो भी 3 लाख से लेके और 5 लाख है उस पे 5%, 5 लाख टू 10 लाख 20%, मोर देन 10 लाख 30%। तो देखो सबसे पहले इधर देखना बेटा, नॉर्मल हमने क्या पढ़ा, टैक्स रेट पढ़ रहे, general tax rate, individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person. Two lakh fifty thousand तक कोई टैक्स नहीं, two fifty to five lakh five percent, five lakh to ten lakh twenty percent, more than ten lakh thirty percent. दूसरा, अगर कोई सीनियर सिटीजन है, सीनियर सिटीजन के केस में सीनियर सिटीजन बोलते किसको है पहले तो मैं बता दूं, सीनियर सिटीजन का मतलब ऐसा कोई भी रेजिडेंट इंडिविजुअल है जिसका एज 60 इयर्स या मोर हो जाता है आपके वाले प्रीवियस ईयर में। तो आपका वाला प्रीवियस ईयर कौन सा है, तो मैं बता दूं आपका प्रीवियस ईयर है प्रीवियस ईयर 24-25, 24-25। तो इस प्रीवियस ईयर में अगर कोई सीनियर सिटीजन हो जाता है तो उसको हम बोलेंगे, कोई ऐसा पर्सन जो 60 इयर्स या उससे ज्यादा हो जाता है इस पर्टिकुलर प्रीवियस ईयर 24-25 में, तो वो सीनियर सिटीजन है। अब आप मुझे बोलोगे हमारा प्रीवियस ईयर 24-25, आंसर इज यस। इसका मतलब आपका फर्स्ट अप्रैल 2024 से थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 इस डेट तक अगर कोई पर्सन है जिसकी एज 60 इयर्स हो जाती है, वो तुम्हारा सीनियर सिटीजन है। अब एक बात समझना, बड़ा इंटरेस्टिंग सा पॉइंट है। एक बंदा है जिसका नाम है मान लो मिस्टर काका। एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर काका, मिस्टर काका। ये जो काका है ये अपना सिक्सटियथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है, सिक्सटियथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है फर्स्ट अप्रैल 2025 को, मीन्स 60वां जन्मदिन मना रहा है फर्स्ट अप्रैल 2025 को। तो सिक्सटियथ बर्थडे फर्स्ट अप्रैल 2025 को सिक्सटियथ बर्थडे मना रहा है, मीन्स इस दिन केक काट रहे हैं उसके लिए फर्स्ट अप्रैल 2025 को। Happy birthday to you, happy birthday to you काका, हैप्पी बर्थडे टू यू। अब एक बात बताओ, तो ऐसा हैप्पी बर्थडे मना रहे हैं सिक्सटियथ बर्थडे, मुझे एक बात बताओ, अगर ये सिक्सटियथ बर्थडे इस डेट को मना रहा है तो उसका जन्म कब हुआ होगा, बर्थ डेट क्या है मुझे बताओ ना, इसकी बर्थ डेट क्या रही होगी मुझे बताओ, बर्थ डेट क्या रही होगी।
Happy birthday to you. बताओ बर्थ डेट क्या रही होगी? सिक्सटीएथ बर्थडे इस डेट को मना रहा है, तो इसकी बर्थ डेट क्या रही होगी? पलक, अरे पलक भाई साहब ये तो एकदम होशियार बंदे हैं, बोलते हैं yes yes benefit of higher basic exemption allow. Sir inter भी आप ही से पढ़े थे तो हमको याद है। चलो वेरी गुड। तो सबने बताया कि सर इसका सिक्सटीएथ बर्थडे फर्स्ट अप्रैल, अ, 2025 को है, तो इसकी बर्थ डेट रही होगी फर्स्ट अप्रैल 1965। अब क्वेश्चन यहां पे ये आता है कि सर देखो हमारा प्रीवियस ईयर कौन सा है 24-25, और हमारा जो प्रीवियस ईयर है वो 24-25 है, तो जो प्रीवियस ईयर 24-25 है वो फर्स्ट अप्रैल 2024 से चालू होता है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 तक कंप्लीट होगा। लेकिन ये अपना बर्थडे है वो तो यहां पे मना रहा है, इस डेट के बाद यहां मना रहा है। So on the first of April 2025 वो क्या कर रहा है, सिक्सटीएथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है। तो इस दिन अगर वो सिक्सटीएथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है फर्स्ट अप्रैल 2025 को, मेरा क्वेश्चन ये है कि उसका 60 ईयर का एज कब कंप्लीट माना जाएगा? क्या जिस दिन बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है उसी दिन माना जाएगा या फिर उसके लास्ट डे पे माना जाएगा? मींस एक बात बताओ, क्योंकि अपना लॉ क्या बोलता है कि सीनियर सिटीजन वो तभी बनेगा जब 60 इयर्स का एज आपके प्रीवियस ईयर में होना चाहिए, और आपके लिए प्रीवियस ईयर फर्स्ट अप्रैल 2024 से लेके और थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 है। एंड ये बंदा अपना जो सिक्सटीएथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है वो फर्स्ट अप्रैल 2025 को कर रहा है। तो मुझे एक बात बताओ, इसका 60 इयर्स ऑफ एज कब कंप्लीट माना जाएगा? जिस दिन बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हो उसी दिन या उसके पिछले दिन? अगर देखो इसी दिन आप 60 इयर्स मानोगे तो, तो भैया इस साल में आप 60 इयर्स के नहीं हुए, आपको बेसिक एग्जेम्पशन है वो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का मिलेगा। लेकिन अगर आप ये बोलते हो कि नहीं नहीं हम तो लास्ट डेट को मान लेंगे कि उसका 60 इयर्स ऑफ एज कंप्लीट हो गया, तो उस पर्टिकुलर केस में इस साल में करंट ईयर में मिस्टर काका को हायर बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट मिल जाएगा। चलिए उसी दिन या पिछले दिन।
जल्दी जल्दी भाई साहब, चलिए राइट आंसर इज, मैं आपको बताऊं ये वाला है ना केस सुप्रीम कोर्ट तक गया था, ये वाला केस है वो सुप्रीम कोर्ट तक चला गया और सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीजन दिया। सुप्रीम कोर्ट बोलती है कभी भी ईयर कैलकुलेट कैसे होता है, जैसे मान लो किसी भी ईयर में आप 15 जुलाई 2024 से चालू होगा और अगर वन ईयर का टाइम कैलकुलेट करना है तो वन ईयर कंप्लीट 15 जुलाई 2025 को नहीं होगा, आपका 14 जुलाई 25 को आपका वन ईयर कंप्लीट हो जाएगा। तो कभी भी आप अगर वन ईयर का टाइम देखते हो तो वन ईयर ईयर कब कंप्लीट होता है, जिस डेट से स्टार्ट होता है उसके अगले साल की सेम डेट से पिछले वाली डेट पे वो टाइम पीरियड कंप्लीट हो जाता है। तो यहां पे इन्होंने ये बोला कि अगर मान लो ये बंदे का बर्थ डेट फर्स्ट अप्रैल 1965 है तो इसका जो 60 इयर्स का एज है ना वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 को कंप्लीट हो गया। मींस थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 को उसका जो एज है वो कंप्लीट हो गया और जब थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 को कंप्लीट हुआ तो इसका मतलब ये बंदा इस साल में हायर बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट ले सकता है। इस साल में ये बंदा हायर बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट ले सकता है। तो ध्यान रखना, अगर एग्जामिनर ऐसा कभी दे दे कि कोई बंदा ऐसा है जिसका 60 इयर्स ऑफ एज कंप्लीट हो रहा है फर्स्ट अप्रैल 2025 को, तो भी आप ये मानोगे दैट 60 इयर्स ऑफ एज कंप्लीट हो गया ऑन द थर्टी फर्स्ट मार्च 2025, उसके पिछले दिन, and he can claim the higher basic exemption. Higher basic exemption है या एम ए एन सी टी का बेनिफिट ले सकता है। You got my point और not? Yes, maximum amount which is not chargeable to tax, इसका मतलब इसको थ्री लाख का बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट मिल सकता है। अब एक और चीज समझना, सीनियर सिटीजन जहां लिखा है ना वहां पे वर्ड यूज किया है रेजिडेंट इंडिविजुअल। तो गाइज एक चीज यहां ध्यान रखना, सिर्फ रेजिडेंट इंडिविजुअल होता है ना वो ही सीनियर सिटीजन हो सकता है और कोई सीनियर सिटीजन नहीं हो सकता। तो पहली चीज तो मैं बताऊं, एच यू एफ है, ए ओ पी बी ओ आई है, आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन, वो सीनियर सिटीजन नहीं हो सकते, सिर्फ इंडिविजुअल हो सकता है। और एक और चीज समझना, उसमें यहां लिखा हुआ है resident individual, resident individual, resident individual, सिर्फ रेजिडेंट इंडिविजुअल है ना वो ही तुम्हारा सीनियर सिटीजन हो सकता है। अगर कोई नॉन रेजिडेंट है वो तुम्हारा सीनियर सिटीजन नहीं होगा।
नॉन रेजिडेंट जो है वो कभी भी सीनियर सिटीजन नहीं होगा, सिर्फ रेजिडेंट इंडिविजुअल है वो रेजिडेंट इंडिविजुअल ही आपका सीनियर सिटीजन हो सकता है, नॉन रेजिडेंट कभी भी सीनियर सिटीजन नहीं हो सकता। तो एग्जामिनर आपको दे सकते हैं कैसे कि जैसे मान लो एक बंदा है जिसका नाम है mister Sam and mister Sam non resident है एंड गाइस उसकी जो एज है वो 72 इयर्स है। Mister Sam non resident, age 72 years, क्या उसको हायर बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट मिलेगा? क्या उसको बेसिक एग्जेम्पशन 2,50,000 वाली मिलेगी या 3 लाख वाली मिलेगी? राइट आंसर इज 2,50,000 वाली मिलेगी, 3 लाख वाली नहीं मिलेगी। बिकॉज ये बंदा जो है ये सीनियर सिटीजन नहीं है। सीनियर सिटीजन का मतलब ही क्या होता है कि आपका रेजिडेंट बंदा होना चाहिए एज पर सेक्शन 6(1 के हिसाब से वगैरह। वो अगर रेजिडेंट है तो ही वो सीनियर सिटीजन है, अगर वो रेजिडेंट नहीं है तो वो सीनियर सिटीजन नहीं। तो रेजिडेंट इंडिविजुअल है वो ही तुम्हारा सीनियर सिटीजन माना जाएगा। तो resident individual age 60 years और more in the previous year, that is called senior citizen. You got my point और not? Yes, both ordinarily हो या नॉट ऑर्डिनरीली हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर वो रेजिडेंट है, रेजिडेंट का मतलब वो आर एंड ओ आर भी हो सकता है या फिर आर बट एन ओ आर भी हो सकता है, चलेगा, कोई भी हो वो सीनियर सिटीजन माना जाएगा अगर उसका एज 60 इयर्स या उससे ज्यादा प्रीवियस ईयर में हो जाता है तो करके। ठीक है, चलिए अब एक और चीज समझना, अब एक और चीज समझना सर, अगर कोई सुपर सीनियर सिटीजन है, तब ये क्या होता है? Super senior citizen, super senior citizen, super senior citizen किसको बोलते हैं पता है? कि अगर कोई रेजिडेंट इंडिविजुअल है जिसका एज 80 इयर्स और मोर हो जाता है इन प्रीवियस ईयर, मतलब जिसका एज 80 इयर्स या उससे ज्यादा हो जाता है इन प्रीवियस ईयर, लेकिन ये भी रेजिडेंट होना चाहिए, एज 80 इयर्स और मोर इन प्रीवियस ईयर। तो गाइज इसके केस में क्या है ना, अप टू 5 लाख तक कोई भी टैक्स नहीं है, up to 5 lakh no tax means basic exemption. उसके बाद 5 लाख से लेके and up to 10 lakh 20% and more than 10 lakh है वो आपका 30% की रेट से टैक्स लगेगा। यहां पे 5% वाला स्लैब ही नहीं है। तो जिसका एज 80 इयर्स या उससे हो जाता, ज्यादा हो जाता है इन प्रीवियस ईयर, अब इसमें भी वही फंडा लगेगा कि अगर कोई ऐसा रेजिडेंट इंडिविजुअल है जो अपना एटीएथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है 1 अप्रैल 2025 को, एटीएथ बर्थडे, तो भी हम ये मानेंगे कि उसने थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 को अपना 80 इयर्स ऑफ एज कंप्लीट कर दिया है एंड उसको हायर बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट मिल जाएगा। तो चलिए अपन ने अभी जनरल टैक्स रेट पढ़ा, बोलो जनरल टैक्स रेट, अरे बोलो जनरल टैक्स रेट, अरे बोलो general tax rate, general tax rate. अब एक बात समझना, जनरल टैक्स रेट क्या है? सबसे पहले individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, up to two lakh fifty thousand dash पे डैश मींस टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक कोई टैक्स नहीं, two fifty to five lakh five percent, five lakh to ten lakh twenty percent, more than ten lakh thirty percent. अरे खजूर लोगों, मेरे साथ साथ बोलना है और ऐसे ही राइम में बोलना है, ठीक है? मैं जैसा बोल रहा हूँ वैसा बोलना है करके, ठीक है? ऐसे ऐसे वैसे मतलब ऐसे बैठे बैठे ऐसे मम्मी बोलेगी क्या बोल रहा है ये, ठीक है, बोलना है, ठीक है? मम्मी को लगना चाहिए कि बच्चा पढ़ रहा है, घर पे बैठे हो तो बोलना तो पड़ेगा ही ना, मुझे सब सुनाई देता है। और नहा के बैठा करो करके, ठीक है? वो बंदा बैठा है ऐसे ही, मतलब क्या थोड़ा नहा के बैठने का बेटा, ठीक है? और ऐसे रजाई वजाई को छोड़ के ऐसे बारिश हो रही है बाहर, मस्त मजे ले रहे हो, वैसा नहीं, ठीक है? थोड़ा नहा के बैठना है। चलो मुझे सब दिख रहा है, आप जब बैठे हो ना, हमने ऐसा कैमरा लगा रखा है तुम्हारे लैपटॉप में, तो, तो मुझे सब दिखता है कि तुम लोग कैसे बैठे हो, क्या कर रहे हो, ठीक है? तो अच्छे से बैठो, तैयार हो गए थोड़ा। चलिए अब अपन एक बार वापस से चालू करेंगे। इंडिविजुअल, HUF, AOP, BOI, अपन पढ़ रहे हैं general tax rate. In case of individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, up to two lakh fifty thousand there is dash पे dash, two fifty to five lakh five percent, five lakh to ten lakh twenty percent, more than ten lakh thirty percent. In case of senior citizen, senior citizen का मतलब होता है resident individual age sixty years और more in previous year, up to three lakh dash पे डैश, ठीक है, डैश पे dash, three lakh to five lakh five percent, five lakh to ten lakh twenty percent, more than ten lakh thirty percent. अब एक और चीज समझना, अगर कोई सुपर सीनियर सिटीजन है, सुपर सीनियर सिटीजन का मतलब होता है अगर कोई रेजिडेंट इंडिविजुअल है जिसका एज 80 इयर्स या उससे ज्यादा हो चुका है in previous year, up to five lakh there is no tax, five lakh to ten lakh twenty percent, more than ten lakh thirty percent, five lakh to ten lakh twenty percent, more than ten lakh thirty percent. अब एक चीज समझना, ये तो हो गई जनरल टैक्स रेट, लेकिन गाइस ये जो टैक्स लगता है ना, इन टैक्स पे सरचार्ज भी लगता है, सरचार्ज सरचार्ज सरचार्ज। ये जो आपकी इनकम पे टैक्स लगेगा, पहले टैक्स लगने के बाद इस टैक्स पे भाई साहब क्या लगने वाला है, सरचार्ज, सरचार्ज लगने वाला है। अब बोलोगे सर सरचार्ज लगेगा? हाँ हाँ बाबू सरचार्ज लगेगा। अब एक बात समझना, ये बोलते हैं मैंने लैपटॉप का जो कैमरा है ना उसके सामने कुछ डाल दिया है, उसको एकदम टैप टेप कर दिया है करके, ठीक है।
भाई साहब मुझे सब दिखता है, तुम जो है ऐसे मतलब अच्छे कपड़े पहन के नहा के बैठा करो, ठीक है। सरचार्ज, सरचार्ज का मतलब होता है एक्स्ट्रा टैक्स, ज्यादा टैक्स। हमारी गवर्नमेंट बोलती है कि जब आप ज्यादा कमा रहे हो ना, निर्मला सीतारमण जी, निर्मला ताई बोलेंगे हम लोग, निर्मला ताई बोलती है आप ज्यादा कमा रहे हो तो ज्यादा टैक्स भरो, ज्यादा कमा रहे हो तो ज्यादा टैक्स भरो। अब उसके लिए उन्होंने लगाया सरचार्ज। सरचार्ज किसको लगता है, कैसे लगता है समझना, मेरे को नहीं लगता। तो देखो, अगर आपकी टोटल इनकम जो है, total income means net taxable income, total income मतलब ये वाली इनकम यही है, पांच हेड की इनकम की टोटल, इसको बोलते हैं जीटीआई। जीटीआई में से डिडक्शन लेने के बाद इसको बोलेंगे टोटल इनकम, ये वाली इनकम, ये वाली जो इनकम है इसको बोलेंगे टोटल इनकम, ये, ये वाली इनकम, ठीक है, एनटीआई या टोटल इनकम। ये वाली इनकम है ना आपकी टोटल इनकम। अगर आपकी टोटल इनकम 50 लाख रुपए तक ही है, means up to 50 lakh, means आप जो है वो 50 लाख रुपया कमा रहे हो साल का, बहुत है 50 लाख रुपया जिंदगी में जिंदा रहने के लिए, 50 लाख बहुत ज्यादा, लाइक इतना बहुत है। तो अगर आप 50 लाख रुपए तक ही कमा रहे हो, आपकी टोटल इनकम 50 लाख तक ही है, तो आपको there is no surcharge, means आप पे कोई सरचार्ज नहीं लगेगा। 50 लाख तक कमा रहे हो कोई सरचार्ज नहीं। लेकिन भाई साहब आप तो ज्यादा कमा रहे हो, अगर आपकी टोटल इनकम है वो 50 लाख रुपए से ज्यादा है बट अप टू 1 करोड़ है, मींस 50 लाख से ज्यादा है लेकिन 1 करोड़ है, तो उस पर्टिकुलर केस में आपको सरचार्ज लगेगा। और सरचार्ज कितना लगेगा पता है? 10% ऑफ टैक्स। मींस जो आपका टैक्स आएगा उस टैक्स पे 10% एक्स्ट्रा टैक्स लगेगा, that is called surcharge. 10% पे एक्स्ट्रा टैक्स लगेगा, दैट इज कॉल्ड सरचार्ज। अब एक चीज समझना, अगर आपकी इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है और अप टू 2 करोड़ रुपीस है, 1 करोड़ से ज्यादा अप टू 2 करोड़ है, तो उस केस में आपको सरचार्ज लगेगा, that surcharge will be the 15% of the tax. Means जो भी टैक्स आएगा उस पे आपका 15% है वो सरचार्ज लगेगा। लेकिन आपकी इनकम, आप तो बहुत रईस हो, साल के 2 करोड़ से ज्यादा कमा रहे हो और 2 करोड़ से लेके और 5 करोड़ तक का आपका इनकम है, तो आपको जो सरचार्ज लगेगा वो लगेगा 25% ऑफ टैक्स। एंड गाइस अगर आपकी 5 करोड़ से भी ज्यादा इनकम है, भाई साहब आप तो अल्ट्रा रईस हो करके, ठीक है, अल्ट्रा रईस हो, 5 करोड़ से ज्यादा की अगर आपकी इनकम है तो बाबू आपको सरचार्ज कितना लगेगा पता है? 37% ऑफ टैक्स। मींस जो भी आपका टैक्स आएगा उस पे 37% है वो सरचार्ज लगेगा। तो सरचार्ज मींस एक्स्ट्रा टैक्स।
अब एक बात समझना आदेश, सरचार्ज का मतलब होता है एक्स्ट्रा टैक्स। एक्स्ट्रा टैक्स कैसे लगेगा? तो देखो आपकी टोटल इनकम अप टू 50 लाख है, कोई सरचार्ज नहीं। 50 लाख से 1 करोड़ के बीच है 10% टैक्स पे सरचार्ज पे करो। 1 करोड़ से 2 करोड़ है 15%, 2 करोड़ से 5 करोड़ है 25%, 5 करोड़ से ऊपर है 37%। सर किसी ने पूछ ही लिया, सर हमने तो ये सुना है अभी 37% नहीं लगता। बाबू लगता है, 37% अभी भी लगता है। 37% कब नहीं लगता? जब आप 115 बीएसी लेते हो। जब आप 115 बीएसी लेते हो ना, तो 115 बीएसी में मैक्सिमम सरचार्ज इज 25%, ये 37 नहीं लगता। लेकिन 115 बीएसी को छोड़ के अगर आप 115 बीएसी से ऑप्ट आउट कर देते हो एंड आप जब नॉर्मल टैक्स रेट पे करते हो, नॉर्मल जनरल टैक्स रेट वाला, ठीक है, आप नॉर्मल प्रोविजन से जाते हो, 115 बीएसी डिफॉल्ट टैक्सेशन रिजिम से आपने ऑप्ट आउट कर दिया, तो उसमें 37% सरचार्ज की रेट अभी भी है करके, अभी भी है। तो कोई कोई बोल रहा है 37% नहीं लगेगा, लगेगा करके, ठीक है। चलिए, तो मैंने क्या बोला, टोटल इनकम अप टू 50 लाख है, नो सरचार्ज। 50 लाख टू 1 करोड़ 10%, 1 करोड़ से 2 करोड़ है तो 15% सरचार्ज, 2 करोड़ से ज्यादा और 5 करोड़ तक है तो 25% सरचार्ज, एंड 5 करोड़ से ज्यादा है तो 37% सरचार्ज लगेगा टैक्स पे। अब एक और चीज समझना, ये जो सरचार्ज होता है ना, उस पे फिर आपको जो भी टैक्स एंड उसमें सरचार्ज अगर लगता है तो वो ऐड कर दो। उसके बाद आपको हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो ऑलवेज 4% ऐड करना है, और ये हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो ऑलवेज आपको ऐड करना पड़ेगा। तो देखिए टैक्स हो गया, फिर सरचार्ज हो गया, फिर सेस हो गया। अब आपका डाउट ये रहेगा कि सर टैक्स तो था ही था भाई, 10 लाख से ऊपर जितना भी आप इनकम कमाते हो उस पर 30% आप टैक्स पे कर ही रहे हो, तो फिर ये सरचार्ज की क्या जरूरत? इन्होंने बोला अगर आप 50 लाख से ज्यादा इनकम कमा रहे हो तो आपको सरचार्ज मींस एक्स्ट्रा टैक्स और पे करना पड़ेगा। सर लेकिन निर्मला सीतारमण जी ऐसा भी तो कर सकती थी कि यहां सरचार्ज की रेट 25 37% करी, इससे ज्यादा अच्छा होता स्लैब रेट ही बढ़ा देते ना। अगर स्लैब रेट ही बढ़ा देते, अगर स्लैब रेट ही बढ़ा देते तो बेटर होता ना। स्लैब रेट बढ़ा देते तो हमको ऐसी स्लैब रेट दे देते कि चलो भाई 10 लाख तक जो है वो आपका 30%, 10 लाख से लाइक 10 लाख से लेके 50 लाख तक 30%, फिर 50 लाख से लेके और 1 करोड़ तक आपका मान लो यहाँ 35%, फिर कर दो यहाँ 40%, ऐसा कर देते ना। लेकिन ऐसा अच्छा नहीं लगता ना। फिर आप लोग क्या बोलते हैं पता है, आप लोग क्या बोलते हैं पता है, आप लोग ये बोलते हैं अरे इंडिया में देखो टैक्स 40% लग रहा है, 42% लग रहा है, 43% लगता है, लोगों को ऐसे थोड़ा दिक्कत आता ना। तो चुपके से इन्होंने क्या किया, सरचार्ज बढ़ा दिया। चुपके से इन्होंने क्या किया, पर सरचार्ज बढ़ा दिया उन्होंने चुपके से। ये सरचार्ज पहले मैक्सिमम सरचार्ज है वो 15% ही हुआ करता था, ये 25% एंड 37% वाला सरचार्ज है ये 2019 में हमारी निर्मला सीतारमण जी लेके आई थी।
2019 वाला जो बजट हुआ, देखो जब बजट इलेक्शन के बाद होता है आपका इसमें नुकसान नुकसान ही होता है, जैसे इस बार शेयर मार्केट के कैपिटल गेन पे नुकसान हुआ एंड ऑल, तो उन्होंने उस टाइम पे ये सरचार्ज लाया था, तो लोगों को ऐसे दिखा दिखे नहीं ना कि टैक्स रेट ज्यादा लग रही है। लेकिन एक और चीज समझना, एक और चीज समझना इसमें उत्कर्ष, एक और चीज समझना, बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट यह है कि सरचार्ज का पैसा जो गवर्नमेंट कलेक्ट करती है ना, वो स्टेट्स के साथ बांटना नहीं पड़ता। जो इनकम टैक्स का पैसा है, मतलब जो ये टैक्स ले रहे हैं, जो ये स्लैब रेट से वगैरह जो टैक्स आता है, ये टैक्स के पैसे में से उनको स्टेट के साथ में बांटना पड़ता है। लेकिन सरचार्ज का पैसा है वो स्टेट्स के साथ में बांटना नहीं पड़ता। तो इसके लिए निर्मला सीतारमण जी को मजा आ जाता है, वो सीधा सेंट्रल गवर्नमेंट अपने पास रखती है। देखो इनकम टैक्स का जो पैसा आता है उसमें से कुछ पैसा लोगों को, मतलब स्टेट्स को बांटना पड़ता है। अगर महाराष्ट्र से इनकम टैक्स कलेक्ट हो रहा है तो महाराष्ट्र का कुछ शेयर होता है, महाराष्ट्र को देना पड़ता है वो टैक्स। ऐसे ही अगर तमिलनाडु से इनकम टैक्स कलेक्ट हो रहा है तो तमिलनाडु को कुछ शेयर देना पड़ता है। But guys when it's comes to the surcharge ना, सरचार्ज पूरा अपनी सेंट्रल गवर्नमेंट हड़प जाती है करके, ठीक है, किसी के साथ शेयर नहीं करना पड़ता। क्योंकि आप एक बात समझिए, इस बार का जो अभी पार्लियामेंट में आप सेशन देख रहे थे राघव चड्ढा का, जो मैं बोल रहा हूं, राघव चड्ढा ने यह भी जिक्र किया था कि ये गवर्नमेंट क्या करती है, सरचार्ज की रेट बढ़ा दी इन्होंने, और सरचार्ज के थ्रू ये पैसा लेती है जिससे कि स्टेट को शेयर ना करना पड़े, और ये सेंट्रल गवर्नमेंट के फंड में पूरा जाता है, ये स्टेट के साथ शेयर नहीं होता। नॉर्मल इनकम टैक्स है वो स्टेट के साथ शेयर होता है करके, ठीक है। अब एक और चीज समझना, यहां हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, देखो एजुकेशन सेस होता है ना, वो सेस का, देखो टैक्स का यूज कहीं भी हो सकता है। जो ये टैक्स है, टैक्स है, सरचार्ज है, इसका यूज कहीं भी हो सकता है। मींस उसका यूज है वो मिलिट्री में हो सकता है, रेल में हो सकता है, मींस किसी भी फैसिलिटी के लिए हो सकता है। बट गाइस जो सेस लिया जाता है ना, उसका यूज सिर्फ एंड सिर्फ उसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए होगा। तो देखो अगर यहां हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है तो इसका यूज जो है वो हेल्थ पे होगा एंड एजुकेशन पे होगा, बस। ये पैसे को गवर्नमेंट और कहीं खर्च नहीं कर सकती, सिर्फ हेल्थ पे खर्च करेगी, एजुकेशन के खर्च करेगी। इसके अलावा हमारी गवर्नमेंट ये पैसे को और कहीं पे भी खर्च नहीं कर सकती, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस को। बाकी जो स, से, ये क्या बोलते हैं अपना टैक्स का पैसा है, सरचार्ज का पैसा है, वो कहीं भी यूज हो सकता है। चलिए अब एक चीज समझना, एक इंटरेस्टिंग सी बात आती है यहां पे, ऑल पीपल पे अटेंशन। जब ये मैं बोल रहा हूं कि निर्मला सीतारमण जी ने बोला कि आपकी इनकम टू करोड़ से ज्यादा है, अप टू फाइव करोड़ है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट टैक्स पे सरचार्ज, मींस जो टैक्स होगा उस पर ट्वेंटी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा टैक्स। अगर इनकम फाइव करोड़ से ज्यादा है तो थर्टी सेवन परसेंट एक्स्ट्रा टैक्स। अब एक चीज समझना, होता क्या है, ये जब twenty five percent and thirty seven percent डाला, ये टू थाउजेंड नाइनटीन में डाला था निर्मला सीतारमण जी ने।
और 2019 में जब ये 25% एंड 37% डाला ना, तो गाइस शेयर मार्केट नीचे आ गया। आप देखोगे उस टाइम पे जब ये 25% एंड 37% सरचार्ज लेके आए ना, तो इंडिया का जो शेयर मार्केट है वो शेयर मार्केट है वो नीचे आ गया उस टाइम। ये 2019 की बात है। जब जैसे ही 25% 37% सरचार्ज डाला तो शेयर मार्केट नीचे आ गया। शेयर मार्केट इसलिए नीचे आया क्यों, क्योंकि उन्होंने बोला लोगों ने कि यार हम इंडिया में टैक्स जो भर रहे हैं वो तो भर ही रहे हैं, उसके ऊपर सरचार्ज, और वो भी 25% सरचार्ज, 37% सरचार्ज ऑन द टैक्सेस बहुत हाई है। लोगों ने इंडियन शेयर मार्केट से पैसा निकालना चालू किया जो नॉर्मली एफ आई आईज वगैरह थे, क्योंकि एफ आई आईज वगैरह है ना वो भी तुम्हारे ए ओ पी बी ओ आई में आते हैं। ए, ए, अगर एफ आई आई है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है, वो भी तुम्हारे ए ओ पी बी ओ आई में आते हैं मान लो। तो ए ओ पी बी ओ आई में जो एफ आई आईज वगैरह आते हैं, अगर वो कंपनी के फॉर्म में नहीं है उधर, और वो एफ आई आई अगर ए ओ पी बी ओ आई में आते हैं तो उनको भी ये हिट करेगा ये सरचार्ज 25% 37% सरचार्ज। वैसे का वैसे जो इंडिया के हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल जो एच एन आईज है, एच एन आईज की मैक्सिमम इनकम शेयर मार्केट से होती है, और शेयर मार्केट से इनकम होती है तो वहां पे भी ये हिट करेगा 25% 37%। और उसकी वजह से मैं बताऊं टू थाउजेंड एंड 2019 में शेयर मार्केट जब ये जब ये अमेंडमेंट आया, निर्मला सीतारमण जी ने इसके लिए ऑर्डिनेंस लाया था। ऑर्डिनेंस तब लाते जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होती और कुछ अमेंडमेंट करना है, तो निर्मला सीतारमण जी ने ऑर्डिनेंस लाया था 2019 में, और ऑर्डिनेंस लाके ये चेंज किया था। और उन्होंने बोला कि 25% 37% सरचार्ज, लोगों को बड़ी दिक्कत आई, लोगों ने बोला नहीं आप ये गलत कर रहे हो। निर्मला सीतारमण जी ने सुना। निर्मला सीतारमण जी बोलती है कि अगर आपका कोई भी शेयर मार्केट से लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है अंडर सेक्शन 112A वाला, अभी अपन ने देखा था कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 112A वाला जो होता है शेयर मार्केट से, या फिर आपका short term capital gain under section triple one A जो कि शेयर मार्केट से होता है, या फिर शेयर मार्केट से आपको भाई सीधी सी बात है डिविडेंड मिलता है, यही तो इनकम हो सकती है शेयर मार्केट से, या तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा या फिर आपका जो है वो क्या बोलते हैं शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगा शेयर मार्केट से, या डिविडेंड मिलेगा, या फिर तुम्हारा कोई normal long term capital gain 112 वाला है, नॉर्मल 112 वाला है, जैसे प्रॉपर्टी बेचा, गोल्ड बेचा, उस पर long term capital gain and all. Guys ये जो इनकम है ये नॉर्मली स्पेशल रेट से टैक्सेबल होती है। स्पेशल रेट्स अभी अपन ने बताया था कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 112A है वो या तो 10% से टैक्सेबल होगा या 12.5% से।
Short term capital gain triple one A fifteen percent या ट्वेंटी परसेंट, बजट के बाद ट्वेंटी परसेंट। डिविडेंड है वो स्लैब रेट से टैक्सेबल होता है। एलटीसीजी है वो आपका पहले ट्वेंटी परसेंट से टैक्सेबल होता था, अब ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट से टैक्सेबल होता है। लेकिन उस पे जो टैक्स आएगा उस टैक्स पे इन्होंने बोला कि आपका मैक्सिमम सरचार्ज फिफ्टीन परसेंट ही हो सकता है, उससे ज्यादा नहीं हो सकता। मैक्सिमम सरचार्ज है वो आपका फिफ्टीन परसेंट ही हो सकता है इन इनकम, कितनी भी इनकम हो, कितनी भी हो, आपकी कितनी भी इनकम हो, LTCG one one two A, STCG triple one A, dividend का इनकम, एलटीसीजी का इनकम, इस पे जो टैक्स आएगा उस टैक्स पे मैक्सिमम सरचार्ज आपका फिफ्टीन परसेंट ही लग सकता है, उससे ज्यादा सरचार्ज नहीं लगेगा। मींस इन सिंपल वर्ड ऐसा बोलूं कि आपको twenty five percent and thirty seven percent का सरचार्ज नहीं लगेगा, ये सरचार्ज नहीं लगेगा। तो ये जो twenty five percent and thirty seven percent का सरचार्ज है, ये सरचार्ज आपके इन इनकम के टैक्स पे नहीं लगेगा। LTCG one one two A, STCG triple one A, dividend and LTCG, इनका जो भी टैक्स आएगा उस टैक्स पे मैक्सिमम सरचार्ज पंद्रह परसेंट लग सकता है, उससे ज्यादा नहीं लगेगा। एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे मान लो फॉर एन एग्जांपल एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर बीबी। मान लो मैं मिस्टर बीबी, मेरे को लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है वो मान लो दस करोड़ का है, दस करोड़ का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है और दस करोड़ पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे मेरा टैक्स रेट क्या है, तो टैक्स रेट मान लो long term capital gain twelve point five percent after budget वाला है ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, तो मेरा जो टैक्स आएगा वो टैक्स आया ten crore multiply by twelve point five percent one point two five crore. So one point two five crore है वो मेरा टैक्स आया। अब एक बात समझना, इसमें मैं बेसिक एग्जेम्पशन वगैरह को थोड़ी देर के लिए इग्नोर कर रहा हूं। वन करोड़ ट्वेंटी फाइव लाख टैक्स आया, अब इस पे सरचार्ज ऐड करना पड़ेगा। अब इस पे जब सरचार्ज ऐड करेंगे तो सरचार्ज कितना परसेंट ले, अभी तो हमने पढ़ा था यहां कि सरचार्ज की रेट क्या होती है। अगर आपकी इनकम अप टू फिफ्टी लाख है तो कोई सरचार्ज नहीं, अगर फिफ्टी लाख से वन करोड़ है तो सीधा टेन परसेंट सरचार्ज ऐड कर दो टैक्स पे, अगर वन करोड़ से टू करोड़ है फिफ्टीन परसेंट ऐड करो, वो टू करोड़ से फाइव करोड़ है ट्वेंटी फाइव परसेंट ऐड करो, फाइव करोड़ से ज्यादा है थर्टी सेवन परसेंट ऐड करो। तो यहां तो इनकम टेन करोड़ है ना, यहां तो आपकी इनकम टेन करोड़ है तो उस पे तो आपका थर्टी सेवन परसेंट सरचार्ज आना चाहिए टैक्स पे, बट ना बाबा ना, यहां बोला कि अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन वन वन टू ए वाला शेयर मार्केट से, short term capital gain triple one A वाला शेयर मार्केट से, डिविडेंड का इनकम एंड एलटीसीजी वन वन टू, इन चारों इनकम पे जो टैक्स आएगा उस पे मैक्सिमम सरचार्ज फिफ्टीन परसेंट का लगेगा बस।
उस पर मैक्सिमम सरचार्ज है वो 15% ही लग सकता है, उससे ज्यादा नहीं लग सकता। तो एक बात बताऊं, यहां पे आपका सरचार्ज है वो सिर्फ 15% लगेगा, तो आपका 1 करोड़ 25 लाख मल्टीप्लाई बाय 15% कम्स टू 18 लाख 75,000, और फिर ऐड करके जो इसको अपन ऐड कर देंगे इट्स कम्स टू द 1 करोड़ 43 लाख 75,000। फिर ऐड कर दो health and education cess at the rate 4%, तो ये ऐड करने के बाद आ जाएगा फोर्टीन लाख नाइन्टी फाइव थाउजेंड है, फोर्टीन लाख नाइन्टी फाइव थाउजेंड है, इतना आपका टैक्स 1 करोड़ फोर्टी नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, इतना आपका नेट टैक्स आ जाएगा। 1 करोड़ फोर्टी थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड है, उतना 1 करोड़ फोर्टी नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड है। क्या बोल रहा हूं मैं यार, क्या बोल रहा हूं मैं, 1 करोड़ ट्वेंटी प्लस पंद्रह परसेंट प्लस चार परसेंट, वन करोड़ फोर्टी नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड डन। चलो अब एक बात समझना, इधर देखो, इधर देखो, सब लोग इधर देखो, सब डाउट क्लियर होंगे धीरे धीरे धीरे। रुक जाओ अभी थोड़ा, रुक जाओ ना बाबू, हाँ रुक जाओ अभी, ठीक है। चलो अब इधर देखो, सब लोग इधर देखना, वेरी इंटरेस्टिंग पार्ट। अब मैं जो आपको समझाने जा रहा हूं इस पे आप ध्यान देना, ठीक है। अब जो मैं आपको समझाने जा रहा हूं इस पे आपको ध्यान देना, ठीक है। इधर देखो, मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, एक मिनट के लिए आप रिलैक्स हो जाओ क्योंकि मैं थोड़ा ड्रॉ कर रहा हूं इसलिए। रुक जाओ, सब आ जाएगा, ठीक है। सरचार्ज स्लैब वाइज नहीं लगता, अगर आपकी इनकम उस पर्टिकुलर लिमिट से ज्यादा है, सीधा सरचार्ज ऐड करने का। जैसे 60 लाख है तो जो टैक्स आएगा उस पर सीधा 10% सरचार्ज है, सरचार्ज स्लैब रेट नहीं है, ठीक है। इनकम पे टैक्स स्लैब रेट से लगता है।
चलो अब इधर देखो, सब लोग इधर देखो, सब कुछ भी नोट नहीं करना, सब मैंने नोट करके दे रखा है, आपको नोट नहीं करना है, आप इधर ध्यान दीजिए। देखिए सब लोग इधर देखो, मुझे एक बात बताओ, मैंने एक कॉलम में लूंगा special income. Special income means ये चार इनकम, चार इनकम कौन कौन सी? LTCG 112 A, LTCG 112, STCG triple one A and dividend. तो ये स्पेशल इनकम मींस आपका, स्पेशल इनकम मींस या तो आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 112 वाला है, 112 ए वाला है, ट्रिपल वन ए वाला है, या डिविडेंड का इनकम। ये तुम्हारी स्पेशल इनकम। एक मैं लूंगा अदर इनकम, ये हो जाएगी टोटल इनकम। आपको बताना है कौन सी इनकम के टैक्स पे सरचार्ज कितना आएगा। तो देखिए सबसे पहली चीज, मान लो आपकी स्पेशल इनकम जो है, for an example that special income is 20 lakh and other income है वो 25 लाख है। मुझे बताओ आपकी टोटल इनकम 45 लाख हो जाएगी, टोटल इनकम 45 लाख हो जाएगी। अब मुझे एक बात बताओ, जब टोटल इनकम 45 लाख हो जाएगी तो मुझे एक चीज बताओ, क्या आपको सरचार्ज लगेगा या नहीं लगेगा? मुझे बताओ ना, सरचार्ज आएगा या नहीं आएगा? आपकी इनकम 45 लाख है तो आपकी इनकम 45 लाख है तो क्या सरचार्ज आएगा या नहीं आएगा? क्योंकि मैंने आपको क्या सिखाया, सरचार्ज कब आता है? When your income is more than 50 lakh up to 1 crore तो सरचार्ज 10% आएगा। 1 करोड़ से 2 करोड़ 15%, 2 करोड़ से 5 करोड़ 25%, 5 करोड़ से ज्यादा है तो 37%। तो इसका मतलब यह हुआ कि यहां पे आपका कोई भी सरचार्ज नहीं आएगा। जो तुम्हारी ये स्पेशल इनकम वाली है, स्पेशल इनकम पे जो टैक्स आएगा उस पे भी कोई सरचार्ज नहीं, और अदर इनकम पे जो टैक्स आएगा उस पे भी कोई सरचार्ज नहीं। दूसरा एग्जांपल, मान लो आपकी स्पेशल इनकम 45 लाख है, अदर इनकम 40 लाख है, तो टोटल मिला के हो गया 85 लाख। अब मुझे एक बात बताओ, जब 85 लाख हुआ टोटल इनकम तो क्या सरचार्ज आएगा या नहीं आएगा? Your total income is 85 lakh, तो 85 लाख अगर तुम्हारा इनकम है तो सरचार्ज आएगा या नहीं आएगा? तो मैं बताऊं, यहां पे अगर आपका इनकम 50 लाख से ऊपर और 1 करोड़ तक है तो आपको 10% सरचार्ज तो आएगा ना। तो यहां पे आपका 10% सरचार्ज तो आएगा ना, क्योंकि आपको देखना है total income and total income is 85 lakh. And when total income is 85 lakh, इसका मतलब आपको सरचार्ज आएगा, और सरचार्ज कितना आएगा? 10%, 10% आएगा। इसका मतलब आपका स्पेशल इनकम पे जो टैक्स आएगा उस पे भी सरचार्ज 10% और अदर इनकम पे जो टैक्स आएगा उस पे भी सरचार्ज 10%। चलो यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब मान लो आपका स्पेशल इनकम 75 लाख है अदर इनकम आपका 85 लाख है। तो देखो ये 75, ये 85। मुझे एक बात बताओ, 75 85, तो 75 प्लस 85 इट्स कम्स टू द 160, एक करोड़ 60 लाख हुआ। अब मुझे बताओ एक करोड़ 60 लाख हुआ तो आपकी टोटल इनकम 1 करोड़ 60 लाख है। तो 1 करोड़ 60 लाख मींस 1 करोड़ से 2 करोड़ के बीच है, 1 करोड़ से 2 करोड़ के बीच में है। तो 1 करोड़ से 2 करोड़ के बीच में है, तो यहां पे एक बात बताओ ना बाबू, 1 करोड़ से 2 करोड़ के बीच में तो 15% सरचार्ज आएगा, तो 15% दोनों पे आ जाएगा, दोनों के टैक्स पे 15% मींस स्पेशल रेट्स वाली इनकम का जो टैक्स आएगा उस पे भी 15% और इस पे भी 15%, इस पे भी 15%, इस पे भी 15%, 15% तक कोई दिक्कत नहीं है, 15% तक कोई दिक्कत नहीं। अब एक बात समझना, नेक्स्ट इज वेरी इंटरेस्टिंग। मान लो मेरा स्पेशल इनकम जो है वो 1 करोड़ 50 लाख है, special income is 1 crore 50 lakh, other income है वो 2 करोड़ 30 लाख है, अदर इनकम 2 करोड़ 30 लाख है। अब मुझे बताओ आपका 150 प्लस 230, यहां दिमाग देना लगाना है, हाँ, 150 प्लस 230 इट्स कम्स टू द 380। तो आपकी जो टोटल इनकम है वो 380 है, 3 करोड़ 80 लाख। अब यहां पे कंसंट्रेट करना, हाँ यहां कंसंट्रेट करना, यहां टोटल इनकम 3 करोड़ 80 लाख है, तो 3 करोड़ 80 लाख है, इसका मतलब तो ये हुआ कि आपकी इनकम अगर 2 करोड़ से लेके 5 करोड़ के बीच है तो आपको 25% सरचार्ज आएगा। तो बाबू यहां क्या हमको 25% सरचार्ज लग जाएगा, क्योंकि आपकी इनकम तो 2 करोड़ से 5 करोड़ के बीच है तो 25%। लेकिन गाइस अभी तो मैंने बताया कि LTCG, STCG, triple one A, one one two A, dividend का इनकम एंड 112, इन चार इनकम पे मैक्सिमम सरचार्ज 15% ही आ सकता है, मैक्सिमम सरचार्ज 15%। तो इनका जो टैक्स आएगा उस पे आपका मैक्सिमम सरचार्ज कितना आएगा, 15%। लेकिन आपकी जो अदर इनकम है, अदर इनकम, अदर इनकम कितनी बची, 2 करोड़ 30 लाख। ये अदर इनकम अपने आप में 2 करोड़ से ज्यादा है, तो गाइस अदर इनकम जो है उस पे आपका सरचार्ज, अदर इनकम के टैक्स पे सरचार्ज है वो 25% आएगा। अदर इनकम के टैक्स पे जो सरचार्ज है वो आपका कितना आएगा, 25%। अब एक चीज समझना, एक और चीज है, एक मिनट बस, यहां पे गलती करोगे, यहां गलती करोगे। देखो अगर मान लो, अब इसका आंसर आप करोगे, मेरा जो स्पेशल इनकम है वो 1 करोड़ है, फॉर एन एग्जांपल, ये जो स्पेशल इनकम है वो 1 करोड़ है, अदर इनकम 1 करोड़ 70 लाख है, वन करोड़ सेवेंटी लाख है। मुझे बताओ टोटल हो गया टू करोड़ सेवेंटी लाख, टोटल हो गया टू करोड़ सेवेंटी लाख, कितना सरचार्ज आएगा? एक बात बताओ, वन करोड़ है वो स्पेशल इनकम है, LTCG, capital gain and dividend वाला, एंड जो अदर इनकम है वो वन करोड़ सेवेंटी है। तो अब मुझे बताओ यहां कितना सरचार्ज आएगा, यहां कितना सरचार्ज आएगा? देखो आपकी जो इनकम है वो तो यहां पे टू करोड़ सेवेंटी है, आप तो टोटल इनकम देखते हो, यहां तो टोटल इनकम देखते हो, तो राइट आंसर इज, एक बात बताऊं, एक बात बताऊं, देखो जो स्पेशल इनकम है, देखो आपकी टोटल इनकम टू करोड़ सेवेंटी मींस टू करोड़ से ज्यादा है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट आना चाहिए। लेकिन गाइस, लेकिन गाइस आपके कैपिटल गेन और डिविडेंड वाले उस पे जो टैक्स आएगा उस पे मैक्सिमम सरचार्ज कितना हो सकता है? Fifteen percent, maximum surcharge fifteen percent. लेकिन अदर इनकम जो बचा उसके टैक्स पे क्या ट्वेंटी फाइव परसेंट सरचार्ज आएगा? Answer is no. आप एक बात बताओ, देखो आपकी टोटल इनकम दो करोड़ से ज्यादा है, लेकिन क्या आपकी अदर इनकम जो है, ये देखो टोटल इनकम दो करोड़ से ज्यादा है, क्या उसमें हाथ जो है वो स्पेशल इनकम का है या नहीं? मींस स्पेशल इनकम की वजह से ये दो करोड़ से ज्यादा हो रही है? Answer is yes. तो बेटा जो बैलेंस इनकम जो है, जो बैलेंस इनकम या अदर इनकम है उसके टैक्स पे सरचार्ज भी फिफ्टीन परसेंट आएगा। यहां ट्वेंटी फाइव परसेंट नहीं आएगा। ट्वेंटी फाइव परसेंट कब आता कि अगर ये अदर इनकम अपने आप में दो करोड़ से ज्यादा होती तो यहां ट्वेंटी फाइव परसेंट आता, बट अदर इनकम अपने आप में दो करोड़ से ज्यादा नहीं है तो उस पर्टिकुलर केस में आपका फिफ्टीन परसेंट ही सरचार्ज आएगा। वन करोड़ सेवेंटी लाख के टैक्स पे भी आपका फिफ्टीन परसेंट की रेट से ही सरचार्ज आएगा। समझा कि नहीं समझा? एक वापस बोल रहा हूं करके वापस बोल रहा हूं, एक और चीज समझना, एक और चीज समझना, एक और चीज समझना, एक और चीज समझना। अब देखो इंटरेस्टिंग है, मान लो आपका कैपिटल गेन है वो फोर्टी लाख ही है, ये सबसे इंटरेस्टिंग है, यहां गलती कर दोगे, फोर्टी लाख है, अदर इनकम वन करोड़ एटी लाख है, ये फोर्टी लाख है, अदर इनकम वन करोड़ एटी है, टोटल कितना हो गया? दो करोड़ बीस लाख, टू करोड़ ट्वेंटी लाख। अब एक बात बताओ, टू करोड़ ट्वेंटी लाख, अब आप एक बात बताओ, आपकी, आपको देखो सबसे पहले है ना आपको टोटल इनकम देखना है, सबसे पहले आपको टोटल इनकम देखना है, टोटल इनकम कितना है, तो टोटल इनकम टू करोड़ से ज्यादा है, तो टू करोड़ से ज्यादा है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट आना चाहिए। लेकिन कैपिटल गेन जो होगा उस पे जो टैक्स आएगा उस पे सरचार्ज मैक्सिमम कितना लग सकता है? फिफ्टीन परसेंट, तो यहां फिफ्टीन परसेंट लो।
अब आप मुझे बोलोगे, अब आपका डाउट ये रहेगा कि सर ऐसा भी तो सोच सकते हैं ना, ये तो 40 लाख ही है, तो 40 लाख ही है तो सर इस पे तो 10% या बिल्कुल सरचार्ज नहीं होना चाहिए, इसी पे सरचार्ज, क्या ऐसा है? नहीं। देखो हमेशा focus to the total income. Total income जब 1 करोड़ से ज्यादा है तो 15% तो लगेगा ही लगेगा। टोटल इनकम जो है वो 1 करोड़ से ज्यादा है तो 15% सरचार्ज तो आएगा ही आएगा। आपको यह चेक करना है कि 25% 37% आएगा या नहीं आएगा। मींस देखो, when your total income is more than 1 crore, जब आपका टोटल इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है तो 15% तो आएगा ही आएगा, 15% तो आपका आएगा ही आएगा। आपको यह देखना है 25% आएगा या नहीं आएगा, तो 15% यहां आ गया। अब एक बात बताओ, यहां पे आपका 2 करोड़ से ज्यादा है 25% आना चाहिए, बट क्या बैलेंस इनकम अपने आप में 2 करोड़ से ज्यादा है क्या? नहीं, बैलेंस इनकम अपने आप में 2 करोड़ से ज्यादा नहीं है। तो यहां पे बेटा, यहां पे सरचार्ज आपका 15% आएगा, यहां पे सरचार्ज है वो आपका 15% आएगा। अब एक और चीज, लास्ट एग्जांपल, अब, अब समझना, मान लो मेरा ये वाला जो इनकम है वो फॉर एन एग्जांपल ये वाला इनकम आपका 2 करोड़ है, 2 करोड़ है, 2 करोड़ लिखते कैसे, तो गरीबों को ये पता नहीं होता। और ये 4 करोड़ है, ये 2 करोड़ है, ये 4 करोड़ है। टोटल इनकम कितना हुआ समझना, टोटल इनकम कितना हुआ समझना, इधर देखना, टोटल इनकम कितना हुआ, तो 4 और 2 6 करोड़ हो गया, 6 करोड़ हो गया। अब एक बात बताओ, 2 crore special income, 4 crore balance income, total income 6 crore. तो आप बोलोगे जस्ट 6 करोड़ है टोटल इनकम, 5 करोड़ से ज्यादा है, 37% होना चाहिए, बट नहीं, जो आपकी स्पेशल इनकम है उस पर मैक्सिमम सरचार्ज कितना आ सकता है, 15%। अब आप बोलोगे बैलेंस, तो आपको यह देखना है कि ये अदर इनकम क्या 5 करोड़ से ज्यादा है क्या? नहीं है। ये जो है बाबू ये 5 करोड़ से ज्यादा नहीं है, बट 2 करोड़ से ज्यादा तो है ये, आंसर इज यस। तो इसके टैक्स पे सरचार्ज आ जाएगा 25%। कितना आ जाएगा? 25%। बट मान लो अगर ये 2 करोड़ होता, ये 2 करोड़ एंड गाइस ये 2 करोड़ एंड ये मान लो 6 करोड़ होता, 6 करोड़, 6 crore, total comes to 8 crore, total comes to 8 crore. तो एक बात बताओ, यहां 8 करोड़ तो पहले वाले पे 15%, दूसरा वाला जो है अब वो अपने आप में ये जो इनकम है क्या ये 5 करोड़ से ज्यादा है? आंसर इज यस। तो यहां पे आपका कितना आ जाएगा, 37% सरचार्ज आएगा tax on the balance income. तो देखो स्पेशल इनकम के टैक्स पे मैक्सिमम 15%, बैलेंस इनकम अपने आप में 5 करोड़ से ज्यादा है तो 37%। अब एक और चीज समझना, एक और चीज समझना, लास्ट एग्जांपल, मान लो आपका कैपिटल गेन है वो कैपिटल गेन 1 करोड़ 80 लाख है, special income is 1 crore 80 lakh, 1 crore 80 lakh is special income, balance income is 45 lakh. अब आप मुझे बताओगे, मैं नहीं बताऊंगा, आप मुझे बताओगे। Special income is 1 crore 80 lakh, balance income is 45 lakh, total 2 crore 25 lakh. बताइए कितना सरचार्ज आएगा? सो मैं बोलूं, एक बात बताओ, चलो किसी ने बोला 15% एंड 0%, किसी ने बोला दोनों पे 15%। सो क्या यहां पे 15% एंड 0% आएगा या 15% एंड 15% आएगा? Right answer is, right answer is, मैं बताऊं, यहां पे दोनों पे आपका 15% आएगा, दोनों ही जगह 15%। एक खजूर, जब तेरी टोटल इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है तो 15% सरचार्ज तो आएगा ही आएगा। जब आपकी इनकम जो है वो टोटल इनकम, आपको देखने का टोटल इनकम में सब मिला के इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है ना तो 15% तो आएगा ही आएगा। आपको यह देखना है 25% 37% आएगा या नहीं आएगा। भैया आपको यह देखना है कि 25% 37% आएगा या नहीं आएगा। यहां पे आपका 15% तो आएगा ही आएगा when your total income is more than 2 crore 25, more than 1 crore. अब एक बात समझना, मैंने आपकी कॉम्पैक्ट में बहुत ही सिंपल बना के इस चीज को दे रखा है, इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। देखो आपको बड़ा सिंपल सा मैंने दे रखा है, सिर्फ ये वाला पॉइंट है ना, इससे आपको ये समझ जाएगा ये है क्या, सिर्फ 4 लाइन है बस। देखो आपको क्या देखने का, पहले इधर देखो, अब जो भी नहीं समझा एक मिनट में इधर देखो, आप भी समझ जाएगा। आपकी total income means total income का मतलब होता है all income, special income, other income सब मिला के टोटल इनकम अगर आपका अप टू 50 लाख है तो आपको कोई सरचार्ज नहीं है, नो सरचार्ज। अगर टोटल इनकम 50 लाख से 1 करोड़ है तो 10% सरचार्ज, अगर 1 करोड़ से 2 करोड़ है तो 15% सरचार्ज। अब देखो, देखो 15% तक आपको कुछ भी नहीं देखना, भले वो स्पेशल इनकम हो, नॉर्मल इनकम हो, कुछ भी हो, 15% तक तो कुछ नहीं देखना। अगर इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है, ठीक है, अप टू 2 करोड़ है, आप 15% सरचार्ज ले लो, भले वो स्पेशल इनकम है, नॉर्मल है, कोई भी हो। लेकिन अब देखो, अगर आपकी टोटल इनकम 2 करोड़ से ज्यादा है, means your total income is more than 2 crore and उसमें डिविडेंड या कैपिटल गेन स्पेशल इनकम भी है। अगर टोटल इनकम 2 करोड़ से ज्यादा है और उसमें स्पेशल इनकम भी है, तो आप एक काम करो कि जो स्पेशल इनकम है उस पर सरचार्ज, स्पेशल इनकम के टैक्स पे सरचार्ज 15%, और जो रिमेनिंग टोटल इनकम है वो कितनी है वो देखो। तो बाकी वाली टोटल इनकम जो है, स्पेशल इनकम को छोड़ के बाकी वाली टोटल इनकम है वो अगर अप टू 2 करोड़ ही है, वो अगर अप टू 2 करोड़ है तो बाकी वाली इनकम पे जो टैक्स आएगा उस पे सरचार्ज 15%। बट अगर रिमेनिंग इनकम जो बचा है, जो स्पेशल इनकम को हटा दो, रिमेनिंग इनकम है वो अपने आप में 2 करोड़ से ज्यादा है, अप टू 5 करोड़ है, तो रिमेनिंग इनकम के टैक्स पे सरचार्ज 25%। एंड रिमेनिंग इनकम अपने आप में अगर 5 करोड़ से ज्यादा है तो उस पे 37% सरचार्ज गाइस। तो देखो बड़ा सिंपल है, सिर्फ ये 4 पॉइंट है, ये 4 पॉइंट दिमाग में डाल दिए, आपका काम बन गया। देखो आपको क्या देखने का, टोटल इनकम में सब special income, other income, सब income, total income. Total income up to 50 lakh है, कोई सरचार्ज नहीं। 50 लाख टू 1 करोड़ है, 10% सरचार्ज, कोई भी हो income, total income, total income, total, total income, ठीक है, total income up to 50 lakh है, नो सरचार्ज। 50 लाख टू 1 करोड़ है, 10% ले लो। 1 करोड़ टू 2 करोड़ है, आप 15% ले लो। अब एक बात समझो, अगर आपकी इनकम 2 करोड़ से ज्यादा है और उसमें स्पेशल इनकम भी है, तो स्पेशल इनकम पे जो टैक्स आएगा उस पर सरचार्ज 15% लो। अब देखो रिमेनिंग इनकम कितनी है, रिमेनिंग इनकम अप टू 2 करोड़ है तो 15% सरचार्ज, रिमेनिंग इनकम 2 करोड़ से ज्यादा है, अप टू 5 करोड़ है तो आपका 25% सरचार्ज, रिमेनिंग इनकम 5 करोड़ से ज्यादा है तो उस पर 37% surcharge. You got my point और नॉट? यस सर, हमको समझ गया। चलिए आप एक काम करिए, आप आज घर पे जाके जो इस बुक में ये वाले पेज पे दे रखा है, दैट इज पेज नंबर 3 पे वो पढ़ के आएंगे, और पेज नंबर 4 पे जो एग्जाम्पल दे रखा है वो भी आप करके आएंगे। आज के लिए कुछ नहीं करना है, जितना पढ़ाया है सिर्फ बेसिक टैक्स रेट अपन पढ़ रहे हैं, इसको आप रिवाइज करके आएंगे। कल इससे रिलेटेड अपन काफी सारे क्वेश्चंस वगैरह है वो अपन करेंगे, तो कल अपन क्वेश्चन करेंगे तो और ज्यादा आपके लिए क्लैरिटी बैठेगी। अभी के लिए है वो आप जो है वो सिर्फ यहां तक रिवाइज करके आइए, कंपनी से पहले जो जनरल टैक्स दे रखा है वो आप रिवाइज करके आइए। एंड अगर तो भी आप क्वेश्चन करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल करिएगा। एग्जाम्पल नंबर 1 दे रखा है यहाँ पे, दैट इज एग्जाम्पल नंबर 1 जय वाला, वो क्वेश्चन आप कर सकते हैं। एग्जाम्पल नंबर 1, 2 को मत करिए क्योंकि 2 में डिविडेंड है, मत करिए। एग्जाम्पल नंबर 1 जो दे रखा है वो करिए, और उसके बाद मैंने टेस्ट योर सेल्फ भी दे रखा है, तो टेस्ट योर सेल्फ में अगर आप चाहे तो ये एस के वाला एंड देव वाला ये दो आप करके आइए, एस के वाला एंड देव वाला ये दो करके आइए, ए के वाला मत करिए क्योंकि उसमें डिविडेंड है, डिविडेंड को छोड़ दीजिए आप। अगर आप खुद करना चाहे कुछ एग्जाम्पल घर पे जाके, तो एक तो ये एग्जाम्पल नंबर 1 यहाँ पे सॉल्यूशन के साथ दे रखा है वो करना है, और उसके बाद में टेस्ट योर सेल्फ में एस के वाला एंड देव वाला है वो आपको करना है। चलिए आज के लिए इतना बहुत है, कल कंटिन्यू करेंगे। Thanks a lot people, that's enough for today from my side. अच्छा, आपकी जो ड्राइव है गूगल ड्राइव, उसमें एक फोल्डर डाला हुआ है दैट इज इंपॉर्टेंट नोट्स करके, तो वो नोट्स वाला फोल्डर खोलोगे, उसमें हमारी टीम आपको जब भी कुछ कम्युनिकेट करना चाहेगी तो वहां पे करेगी। तो आपका डाउट सॉल्विंग का ऐप वगैरह है उसका लिंक वहीं पे दे रखा है नोट्स करके, उस नोट्स में आप जाके देखोगे तो वहां पे आपको डाउट सॉल्विंग का लिंक दे रखा है करके, ठीक है। चलिए ऑफिस के लिए लेट हो गए, ठीक है, नहीं होंगे, कल से नहीं होंगे, मैं ध्यान रखूंगा, मेरे को याद ही नहीं रहा यार, पढ़ाते पढ़ाते 10 मिनट ऊपर हो गया।
चलो कोई बात नहीं, कल से आप लेट नहीं होंगे। Thanks a lot people, that's enough for today from my side. आज जो पढ़ाया प्लीज आप रिवाइज करके आइए, और जो मैंने क्वेश्चन बोले एसके वाला, देव वाला और एक और क्वेश्चन बोला है वो आप जरूर करके आइए। आज के लिए इतना बहुत है।